जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आशा करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं महेश कुमार बर्नवाल का जो NCERT book है उसका बायोलॉजी का चैप्टर आज हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। पिछले वीडियो में आपका भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान को कंप्लीट कराया जा चुका है। यदि आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको सारे वीडियोज मिल जाएंगे। और ये इस बुक का जो है सीरीज सोलह बुक का जो NCERT है इसका जो सारा टॉपिक आपको है जो है चैप्टर बाय चैप्टर करके कंप्लीट कराया जाएगा। तो आप लोग जो है चिंता ना करिए, मैं आपको सबका जो वीडियो प्रोवाइड करूंगा। थोड़ा सा समय लग सकता है लेकिन आपको सभी का वीडियो जो है प्रोवाइड किया जाएगा। चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं। और सबसे पहले आप लोग जो है इस बुक को देख लीजिए। ये सीरीज सोलह करके नया लॉन्च किया गया जो कि आपका ये अगस्त का एडिशन है। अभी आप लोग इस बुक में देखेंगे। और ये NCERT कक्षा छः से बारह सहित सामान्य अध्ययन का जो ये प्रैक्टिस वर्क बुक है। और इसमें आपको जो है इतिहास, भूगोल, राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान। और यहाँ पर एक बात है कि ये जो पूर्णतः जो है दो हज़ार बाईस का संस्करण है, इसमें आपको जो है आर्थिक समीक्षा दो हज़ार इक्कीस बाईस और जो बजट है दो हज़ार बाईस तेईस का, ये भी आपको इस बुक में देखने को मिलेगा। तो लो हम लोग जो है सभी को कंप्लीट करने वाले हैं। और चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं। यहाँ से आप लोग जो है इसका कंटेंट देख लीजिए। एक बार कंटेंट देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि क्या क्या आप पढ़े हैं और क्या क्या अभी आपको पढ़ना है। देखिए यहाँ पर इतिहास है, आधुनिक भारत है, यहाँ पर इतिहास में मध्यकालीन भारत है और यहाँ पर आधुनिक भारत है। तीन पार्ट में इतिहास दिया गया है। फिर आपका भूगोल है, तो भूगोल भी आपको दो पार्ट में दिया गया है, जो कि भारत का भूगोल और विश्व का भूगोल है। फिर आगे बढ़ेंगे तो हम लोग का यहाँ से भारतीय राज्य व्यवस्था और भारतीय अर्थव्यवस्था हम लोग का है। और आज जो हम लोग देखेंगे वह हम लोग जो है जीव विज्ञान को दोस्तों कंप्लीट करने वाले हैं। देखिए आपको जीव विज्ञान में क्या क्या पढ़ने को मिलेगा। देखिए पहला अध्याय है जीव विकास, दूसरा है कि जीवों का वर्गीकरण, तीसरा चैप्टर है कि कोशिका एवं ऊतक, चौथा है कि पादपों की आकारिकी और पांचवा है यहाँ से पांचवा है कि पादप रोग, छठा है पोषण और सातवां है रोग एवं प्रतिरक्षा। फिर आपको यहाँ से कंकाल तंत्र है, श्वसन तंत्र है, पाचन तंत्र है, उत्सर्जन तंत्र है, तांत्रिका तंत्र है, परिसंचरण तंत्र है और अंतःस्रावी तंत्र है। फिर आगे हम लोग बढ़ेंगे तो यहाँ से प्रजनन तंत्र है, अनुवांशिकी है और जैव प्रौद्योगिकी है। और उसके बाद हम लोग का यहाँ से विविध यानी कि जो मिसलेनियस का भी प्रश्न है। इसमें आपको जो है जितने भी कक्षा छः से लेकर के कक्षा बारह तक जितने भी NCERT के जो चैप्टर है इसमें सारे प्रश्नों को दिया गया है। तो आज हम लोग जो है जीव विज्ञान को पेज बाय पेज करके कंप्लीट करेंगे। यहाँ से हम लोग का welcome to जीव विज्ञान। चलिए पहला जो अध्याय हम लोग का शुरू हुआ ये जैव विकास से हम लोग का जो प्रश्न शुरू हुआ, बायोलॉजिकल इवोल्यूशन से प्रश्न हम लोग का शुरू हुआ। पहला प्रश्न ये रहा। प्रश्न है कि जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया? तो यह समझाया गया था लैमार्क ने। दूसरा प्रश्न है कि किस वैज्ञानिक के द्वारा विकास का सिद्धांत प्रस्तावित किया गया था? तो विकास का जो सिद्धांत है यह प्रस्तावित किया गया था चार्ल्स डार्विन के द्वारा। चलिए तीसरा प्रश्न है यह प्रश्न कह रहा है कि वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो वनस्पति विज्ञान का जनक जो है थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है। जीव विज्ञान के जनक कौन है? जीव विज्ञान के जनक अरस्तु है। अगला प्रश्न हम लोग का पांचवें नंबर है कि चिकित्सा शास्त्र के जनक हैं कौन? तो इसका जनक है हिप्पोक्रेटस। कौन? हिप्पोक्रेटस जो है ये चिकित्सा शास्त्र के जनक हैं। योग्यतम के उत्तरजीविता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था किसने? तो इसका प्रतिपादन किया गया था डार्विन के द्वारा, यानी कि डार्विन ने किया था। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि एक्सोबायोलॉजी किससे संबंधित है? एक्सोबायोलॉजी जो है यह बाह्य अंतरिक्ष में जीवन से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का आठवें नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग में सही सम्मिलित नहीं है? देखिए इसमें से फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर, फसलों की खेती एग्रो एग्रोनॉमी, सब्जियों की खेती हॉर्टिकल्चर और फलों की खेती पोमोलॉजी, कौन सा सम्मिलित इसमें से पूछा गया कि चारों में से नहीं है? तो सब्जियों की खेती हॉर्टिकल्चर ये गलत है, बाकी जो तीन है यहाँ से सम्मिलित है। चलिए आठवां नौवां नंबर जो प्रश्न है कहे कि डायनासोर किस प्रकार के जीव थे? तो जो डायनासोर थे ये मीसोजोइक पक्षी थे। कैसे? मीसोजोइक पक्षी वर्ग के जो थे वो डायनासोर थे। जीव विज्ञान शब्द का जो प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो ये सर्वप्रथम लैमार्क तथा ट्रेविरे ट्रेविरेनस के द्वारा जो है किया गया था। अगला यहाँ से ग्यारह नंबर प्रश्न है कि जीवधारियों के वर्गीकरण के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इस अध्ययन को टेक्सोनॉमी कहते हैं। थियोफ्रेस्टस ने निम्नलिखित में से किस पुस्तक, यानी कि यहाँ पर किस पुस्तक, किन पुस्तकों की जो है रचना की? तो उनके द्वारा पुस्तक की रचना किया गया था। देख लीजिए यहाँ पर हिस्टोरियो प्लांटेरम और on the college of plants, इन दोनों का जो है उसके द्वारा जो है रचना किया गया था। ऑप्शन हम लोग का डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है कि सजीवों के गुणों में शामिल है कौन सा? तो सजीवों के गुणों में इनमें से सभी जैसे कि उपापचय, अनुवांशिकता, प्रजनन, ये सभी जो है शामिल हैं। होन यहाँ पर जो है होंगो डी व्रीज ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? होंगो यहाँ पर जो होंगो डी व्रीज ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो उनके द्वारा किया गया उत्परिवर्तन का जो सिद्धांत का प्रतिपादन। नेक्स्ट प्रश्न है कि जीवों के विकास के संदर्भ में सही अनुक्रम कौन सा है? तो सही अनुक्रम है सेला मेंडर, यहाँ पर जो अजगर और कंगारू। सेलामेंडर, अजगर, कंगारू, ये जीवों के विकास के संदर्भ में जो अनुक्रम सही है। चलिए अगला प्रश्न सोलह नंबर है। प्रश्न है कि लैमार्कवाद का जो है मूल सिद्धांत क्या है? तो इसका मूल सिद्धांत है कि उप, यहाँ पर जो उपार्जित लक्षणों का जो है वंशागति। ऑप्शन बी हम लोग का इसमें सत्य होगा।
अगला यहाँ से सत्रह नंबर प्रश्न है कि जीवों में प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो यह प्रतिपादित किया गया था चार्ल्स डार्विन के द्वारा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस काल में जीवन के साक्ष्य नहीं प्राप्त हुए हैं? तो जीवन के साक्ष्य जो प्राप्त नहीं हुए हैं ये एजोइक काल में प्राप्त नहीं हुए हैं। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत लुई पाश्चर ने प्रतिपादित किया था? तो यह प्रतिपादित किया गया था रोगों का रोगाणु सिद्धांत, ये लुई पाश्चर के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। अगला प्रश्न हम लोग का है कि न्यूक्लियोप्रोटीन्स जिसमें स्वतः द्विगुणन का गुण होता है वह किन की अभिक्रिया से निर्मित होते हैं? तो यह निर्मित होते हैं किसके किसके अभिक्रिया से? तो ये निर्मित होते हैं देखिए अमीनो अम्ल, प्रोटीन, न्यूक्लिक अम्ल, इन सभी के जो प्रक्रिया से निर्मित होते हैं। अगला प्रश्न हम लोग का है कि वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीवन का उद्गम लगभग कितने वर्षों पूर्व हुआ था? तो यह हुआ था साढ़े तीन बिलियन वर्ष पूर्व हुआ था, ये आपको अनुमानित जो है बताया गया है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का बाईस नंबर प्रश्न है। प्रश्न है कि पृथ्वी पर सबसे प्राचीन जीव समूह कौन सा है? तो वह समूह है नीलहरित शैवाल। आधुनिक मनुष्य के हाल का जो है पूर्वज, आधुनिक मनुष्य के हाल का जो है पूर्वज कौन सा है? तो वह पूर्वज है क्रोमैनान मानुष। कौन? क्रोमैनान जो मानुष है यह हाल ही का पूर्वज है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि मैं मैमथ किस जीव का पूर्वज है? तो यह पूर्वज है हाथी का। आर्कियो, यहाँ पर जो आर्कियोप्टेरिक्स क्या है, यहाँ पर आर्कियोप्टेरिक्स जो पूछा गया कि ये क्या है, तो यह जो है जुरासिक युग का जो है सर्व पुरातन पक्षी है। अगला छब्बीस नंबर प्रश्न हम लोग का है, यह प्रश्न कह रहा है कि प्रसिद्ध विकासवादी वैज्ञानिक चार्ल्स डार्विन ने किस पुस्तक में अपने सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो वह प्रतिपादन किया द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज में। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का सत्ताईस नंबर है, निम्नलिखित तत्व समूहों में कौन सा पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी है? तो जीवन की यहाँ पर जो पृथ्वी पर जीवन के लिए उत्तरदायी जो है वह कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन उत्तरदायी है। ऑप्शन बी याद रखिएगा, कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन। चलिए यहाँ से हम लोग का कि सजीवों के प्रमुख गुण दिया गया है, कौन कौन सा जी? तो इसमें कोशिकीय संगठन, श्वसन, उपापचय, पोषण, वृद्धि एवं विकास, प्रजनन। इसके बाद यहाँ से हम लोग का अनुवांशिकता है और समझ यहाँ पर जो समस्थिति है और संवेदनशीलता है, ये सभी जो गुण है वह सजीवों के प्रमुख गुण है, ठीक।
अगला अध्याय हम लोग का यहाँ से दो शुरू होता है, जिसमें हम लोग का जियो का वर्गीकरण से प्रश्न शुरू होता है। पहला प्रश्न ये रहा, प्रश्न है कि जियो के निम्नलिखित प्रकारों में से छत्रक किससे संबंध है? छत्रक पूछा गया कि किससे संबंध है, तो इसका संबंध जो कवक से है। ईस्ट एक है क्या? तो ईस्ट जो है यह एक कवक है। नेक्स्ट प्रश्न तीसरे नंबर, यह प्रश्न कह रहा है कि लाइकेन जो एक नगा यहाँ पर जो नग्न चट्टान पर भी पारिस्थितिकी अनुक्रम को प्रारंभ करने में सक्षम है, वास्तव में किसके सहजीवी साहचर्य है? तो ये जो सहजीवी साहचर्य है ये शैवाल और कवक यह जो है साहचर्य है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषण संकेतक पौधा है? निम्नलिखित में कौन सा प्रदूषक जो है संकेतक पौधा है पूछा गया है, तो यह लाइकेन हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का पांचवें नंबर प्रश्न है कि जियो के वर्गीकरण का उद्देश्य नहीं है, क्या नहीं है? तो इसका उद्देश्य नहीं है कि भिन्न भिन्न भाषाओं में जियो के नाम दर्शाना, ये जो है इसका उद्देश्य नहीं है। अगला प्रश्न छठे नंबर है प्रश्न के वर्गीकरण विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? वर्गीकरण विज्ञान का जनक पूछा गया किसे कहा जाता है, तो ये कैरोलस लीनियस को कहते हैं। किसको? कैरोलस लीनियस को जो है वर्गीकरण विज्ञान का जनक कहते हैं। जीवों के वैज्ञानिक नामकरण की पद्धति है क्या? तो यह पद्धति जो है द्विनाम पद्धति है। अगला प्रश्न है कि जीवों के वर्गीकरण की आधुनिक प्रणाली में सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो सबसे छोटी इकाई जो है वो जाति है। ऑप्शन आप लोग सी याद रखिएगा, जाति है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का नौ नंबर प्रश्न है कि कवकों का प्रयोग किया जाता है। कवकों का जो प्रयोग है यह किया जाता है आपका खाद्य पदार्थ के रूप में, अल्कोहल के निर्माण में, ब्रेड बनाने में। यहाँ पर उपयुक्त में से सभी में जो है कवकों का प्रयोग किया जाता है। निम्न में कौन सा कीटभक्षी पादप नहीं है? तो कीटभक्षी पादप इसमें से ये जो हॉर्नबट है वो नहीं है। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि किस जीव विज्ञानी ने पांच जगत वर्गीकरण प्रणाली प्रस्तुत की थी? तो यह प्रस्तुत किया गया था विकटेकर के द्वारा। प्रश्न है कि किस जीव विज्ञानी ने पांच जगत जो वर्गीकरण प्रणाली है ये प्रस्तुत की थी? तो यह प्रस्तुत किया गया था विकटेकर के द्वारा। जंतुओं एवं पादपों के वर्गी जंतुओं एवं पादपों के वैज्ञानिक वर्गीकरण से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो यह शाखा जो है वर्गिकी कहलाती है। अगला प्रश्न है कि अमीबा अपना भोजन किस प्रक्रिया के द्वारा प्राप्त करता है? तो यह प्राप्त करता है एंडोसाइटोसिस अथवा फैगोसाइटोसिस के द्वारा जो है अपना भोजन प्राप्त करते हैं। कौन सा जीव मोनेरा जगत में शामिल नहीं है? मोनेरा जगत में शामिल पूछा है कौन सा नहीं है, तो कवक जो होता है ये मोनेरा जगत में शामिल नहीं है। ऑप्शन डी सही होगा।
नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का यहाँ से पंद्रह नंबर है, प्रश्न कि विषाणु किस जगत में शामिल किए जाते हैं? तो ये जो विषाणु है ये आपको इनमें से कोई नहीं होगा, हालांकि इसमें प्रोटेस्ट यहाँ पर जो प्रोटिस्टा है, मोनेरा है और प्रोटोजोआ है, ये जो विषाणु होते हैं इनमें से किसी में जो शामिल नहीं किए जाते हैं। एम्फीबिया किस प्रकार के जीवों का समूह है? तो एम्फीबिया जो है ये जल एवं स्थल दोनों पर रह सकने वाले जीवों का जो है समूह होता है, जिसको एम्फीबिया कहते हैं, एम्फीबिया समूह होता है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का सत्रह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा जीव कीट है? तो इसमें से कीट कौन सा है? सिल्वर जो मछली है ये कीट है। किस संघ के जीव गलफड़ द्वारा जो श्वसन करते हैं? तो गलफड़ के द्वारा श्वसन मोलस्का के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में कौन सा स्तनधारी जीव अंडे देते हैं? तो अंडे देने में यहाँ पर जो है प्लव, यहाँ पर प्लेटिपस जो है यह अंडा देता है। कौन? प्लेटिस, प्लेटिपस जो होता है ये अंडा देता है। अगला है कि निम्न में कौन सा सबसे छोटा पंछी है? तो सबसे छोटा पंछी यहाँ पर हम लोग का हमिंग बर्ड हो जाएंगे। अगला प्रश्न है कि white lane horn, white ले सॉरी यहाँ पर व्हाइट लेग हॉर्न है, ये किसकी एक किस्म है? तो यह जो किस्म है आपको कुका कुट की एक किस्म है। निम्न में किस कीट का वैज्ञानिक नाम ब्लाटेरिया है? ब्लाटेरिया किसका एक पूछा गया है कि किसका जो है वैज्ञानिक नाम है, तो ये आपको तिलचट्टा का वैज्ञानिक नाम है। अगला प्रश्न है कि गर्म रुधिर वाले जंतु वे होते हैं जो अपने शरीर का तापक्रम को, तो जो अपने शरीर के तापक्रम को सदैव एक समान रखते हैं उसको जो है गर्म रुधिर वाले जंतु कहते हैं। अगला प्रश्न है कि फलीदार पादपों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाए जाने वाले नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु है कौन सा? तो वह जीवाणु है सहजीवी। निम्न में कौन एक वास्तविक मीन यानी कि मछली है? तो वास्तविक मछली की हम लोग बात करें तो यह हो जाएगी जो जेली फिश है वह एक वास्तविक मीन है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का छब्बीस नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न है कि मोनेरा जगत के जीवों के संदर्भ में निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए। पहला कि इस जगत के सभी जीवों में कोशिका भित्ति उपस्थित होती है और नील हरित शैवाल इस जगत का उदाहरण है। कौन सा इसमें से हम लोग का सही होगा? तो देखिए इसमें जो सही है नील हरित शैवाल इस जगत का उदाहरण है, यह सही है। और पहला जो कथन है वो गलत है, हम लोग का केवल बी इसमें सत्य होगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोगों का सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि सही कूट का आपको चयन करना है। चयन कैसे करना है? तो एक तरफ जो आपका जीव दिया गया है और दूसरे तरफ जो हम लोग का संघ दिया गया है, ठीक।
तो इसमें हम लोग को मिलान करेंगे तो ये आपको एस, यहाँ पर एस केरिस है, तो ये एस केरिस जो होता है ये नीमेटोडा नीमो नीमेटोडा संघ का है। और मलेरिया जो परजीवी है यह आपको प्रोटोजोआ संघ का है। घरेलू मक्खी जो होती है ये आपको आर्थ्रोपोडा संघ की है और जो गाय है ये आपको स्तनधारी संघ की है। ठीक, देख लीजिए इसका मिलान और इसमें आपको कूट भाषा में देना है, तो कूट भाषा में आप लोग ऑप्शन जो है ए को दे दीजिएगा। ठीक, चलिए अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का अट्ठाईस नंबर है। निम्नलिखित उड़ान, यहाँ पर जो है निम्नलिखित उड़ने वाले जीवों में कौन सा पक्षी वर्ग के अंतर्गत नहीं आता है? तो पक्षी वर्ग के अंतर्गत पूछा गया कौन सा नहीं आता है। देखिए ये जो चमगादड़ है ये पक्षी वर्ग के अंतर्गत नहीं आता है, ये स्तनधारी वर्ग के अंदर आता है। ठीक, अगला प्रश्न हम हम लोग का है कि निम्नलिखित है कौन सा जानवर बिना पानी पिए सबसे लंबे अवधि तक रह सकता है? तो वह जानवर है कंगारू चूहा। कंगारू जो चूहा ये सबसे लंबे समय तक जो है बिना पानी पिए रह सकता है। अगला तीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सह वर्गीकी पादानुक्रम है? कौन सा? तो इसमें हम लोग का जगत संघ वर्ग गण कुल वंश जातीय जो है आपका वर्गीकी पदानुक्रम है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का इकतीस नंबर प्रश्न है कि नेपे यहाँ पर जो है नेपेंथिस खासियाना घटपर्णी नामक दुर्लभ एवं कीटभक्षी पौधे कहाँ पाया जाता है? तो ये पौधे जो है मेघालय में पाए जाते हैं। ऑप्शन हम लोग का सी सत्य होगा। चलिए नेक्स्ट जो प्रश्न हम लोग का है यहाँ से बत्तीस नंबर प्रश्न है। प्रश्न के निम्नलिखित में कौन सो कौन सा जो युग में वो सम्मिलित नहीं है? तो यहाँ पर अमरबेल है ये तना परजीवी, चंदन जो है जड़ परजीवी और ऑर्किड जो है ये आपको अधिपादप यानी कि एपीफाइट और घटपर्णी या जलोदभिद। देखिए यहाँ पर घटपर्णी जो जलोदभिद है ये सम्मिलित नहीं है, बाकी जो तीन है यहाँ पर ये सम्मिलित है। चलिए अगला प्रश्न तैंतीस नंबर है कि सांप के विषदंत किसका रूपांतरित रूप है? तो ये जो है जम्भिका दंत के जो है रूपांतरित रूप है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से चौंतीस नंबर है। यह प्रश्न के निम्नलिखित पादपों में से कौन ग्रेमिनी कुल का नहीं है? देखिए ग्रेमिनी कुल का इसमें से जो नारियल है वह नहीं है। सबसे बड़ा अकशेरुकी कौन सा है? तो वह है स्क्वेड। जो स्क्वेड होता है वह सबसे बड़ा अकशेरुकी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का ये छत्तीस नंबर प्रश्न है कि कुनैन जो मलेरिया के इलाज में प्रयोग की जाती है सिनकोना पादप के किस भाग से ये प्राप्त की जाती है? तो ये प्राप्त की जाती है सिनकोना के छाल से। ऑप्शन सी सही होगा।
चलिए अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का है कि सिनकोना की छाल से प्राप्त औषधि को मलेरिया के उपचार के लिए प्रयुक्त किया जाता था। जिस कृत्रिम औषधि ने इस प्राकृतिक उत्पादन को प्रतिस्थापित किया है वह है, तो वह कौन सा है? वह है क्लोरोक्विन। कौन? क्लोरोक्विन है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस समूह के जीवों का डूबने से हुई मौत का पता लगाने में महत्व है? तो डूबने से हुई जो डूबने से हुई मौत में जो पता लगाया जाता है, यहाँ पर पूछा गया कि किस समूह के जीवों का, तो यह योगदान रहता है इसमें डायटम का। किसका? डायटम का। अगला प्रश्न है उनचालीस नंबर है कि प्राणियों के निम्नलिखित में से किन या फिर किस संवर्ग संवर्गों में त्रिकोष्ठीय हृदय होता है? तो त्रिकोष्ठीय जो हृदय होता है वो आपको उभयचर और सरीसृपों में होता है। ऑप्शन बी याद रखिएगा, उभयचर और जो सरीसृप होते हैं इसमें त्रिकोष्ठीय यानी कि जो है तीन प्रकोष्ठ होते हैं, तीन हृदय होते हैं, ठीक, त्रि चैम, तीन चैम्बर होते हैं। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का चालीस नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न कह रहा है कि सूची वन को सूची टू को यहाँ पर सूची वन तथा सूची टू को सम्मिलित करके नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का आपको चयन करना है। एक तरफ जीव है और एक तरफ यहाँ पर जो है आपका संघ दिया गया है, ठीक। तो चलिए हम लोग इसको जो है मिलान करते हैं। यहाँ से हम लोग का स्पंजिला है, तो ये स्पंजिला हो जाएगा आपको किस संघ का, ये पोरीफेरा संघ का हो जाएगा। हुक के वर्म्स है, ये हुक जो वर्म्स हो जाएंगे ये आपको नी में टोड़ा संघ के होंगे। और बिच्छू जो होता है ये बिच्छू आपका आर्थ्रोपोडा संघ का है। और मूंग जो है ये आपको सेलिन, यहाँ पर जो सीलेंट्रेटा का है, यहाँ पर ये सिलेंट्रेटा संघ का है, ठीक, देख लीजिए। और इसका आपको जो कूट भाषा में देना है, तो कूट भाषा में आप लोग जो है ऑप्शन डी को दे दीजिएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का इकतालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक यूकैरियोटिक जीव का उदाहरण नहीं है पूछा गया है। कौन सा नहीं होगा जी? तो यूकैरियोटिक यहाँ से देख लीजिए जीवाणु जो है ये नहीं है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस जगत या फिर यहाँ पर क्या निम्नलिखित में से किस जगत या जगतों में केवल एक कोशिकीय जीव होते हैं? तो एक कोशिकीय जीव मोनेरा और प्रोटिस्टा में इन दोनों में जो है केवल एक कोशिकीय जीव होते हैं, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सा पादप कीटों से अपना आहार प्राप्त करता है? तो ये आहार प्राप्त करता है घटपर्णी। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का चौवालीस नंबर है, कह रहे कि एस्टेरियस यानी कि तारामीन और एकाई, यहाँ पर एकाई नस जो कि ये समुद्री अर्चिन, ये एंटी ड्रोन, समुद्री लिली सभी जीव किस संघ के अंतर्गत आते हैं? तो ये सभी जो होंगे ये एकिनोडर्मेटा के अंतर्गत आते हैं, ये एकिनोडर्मेटा के अंतर्गत ये सभी आते हैं। पैंतालीस नंबर हम लोग का प्रश्न है कि साइकन यानी कि साइफा स्पंजिला स्वच्छ जलीय स्पंज और यूपंजिया वाथ स्पंज ये किस संघ के जीव हैं? तो ये सभी जो जीव हैं वह वो पोरीफेरा संघ के जीव हैं। ऑप्शन आप लोग डी याद रखिएगा, ये सभी पोरीफेरा संघ के जीव हैं। चलिए अगला जो प्रश्न हम लोग का यहाँ से शुरू होता है वो अध्याय तीन से हम लोग का प्रश्न स्टार्ट होता है, जिसमें आपका कोशिका एवं ऊतक सेल्स एंड टिश्यूज का हम लोग का प्रश्न जो है शुरू होता है। देखिए पहला प्रश्न कह रहा है कि जीवन की मूलभूत इकाई यूनिट क्या है? तो ये होती है कोशिका। दूसरा प्रश्न यहाँ से इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं। दूसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग पादप कोशिका में पाया जाता है किंतु कोशिका में नहीं पाया जाता? प्रश्न है कि पादप कोशिका में पाया जाता है परंतु जो है जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है, तो वह आपका जो है क्लोरोप्लास्ट है। ठीक, कोशिका का जीवित अंश जीव द्रव्य कहलाता है, यह किससे निर्मित होता है? तो यह किससे निर्मित होता है? यह आपको निर्मित होता है कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य तथा अन्य कोशिकांगों से ये जो है निर्मित होता है। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन कोशिकाओं में नाभिक नहीं होता है? तो नाभिक जो है ये लाल रक्त कोशिका में नहीं होता है। निम्नलिखित में से किन कोशिकाओं को जो है आत्मघाती थैली कहा जाता है? तो ये कहा जाता है लाइसोसोम को आत्मघाती थैली। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग आए कि निम्नलिखित ऊतक के प्रकारों में से किसमें संकुचनशील प्रोटीन होते हैं? संकुचनशील प्रोटीन पूछा गया कि होते हैं किसमें? तो ये पेशी ऊतक में संकुचनशील प्रोटीन होते हैं। यह श्वसन श्रृंखला का उपयोग करे पादप कोशिकाओं में ऊर्जा का जो उत्पादन करता है कौन? तो ये उत्पादन करता है माइटोकॉन्ड्रिया। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का आठवें नंबर है प्रश्न क्या है कि सर्वप्रथम डीएनए को किसने पृथक किया था? किसने जो है पृथक किया था? तो ये पृथक किया गया था फ्रेडरिक मिशर के द्वारा। किसके द्वारा? फ्रेडरिक मिशर के द्वारा जो है सबसे पहले डीएनए को पृथक किया गया था। चलिए अगला पॉइंट यहाँ से नौ नंबर प्रश्न है कि वह सबसे छोटा जीव कौन सा है जो स्वयं विकास एवं प्रजनन करने में समर्थ है? वो कौन सा है छोटा सबसे? वह माइकोप्लाज्मा है।
अगला प्रश्न है कि यूकैरियोटिक कोशिका में प्लाज्मा झिल्ली किस पदार्थ से निर्मित होती है? तो इसमें निर्मित होती है फास्फोलिपिड से। किससे? फास्फोलिपिड से जो है ये निर्मित होती है। किस वैज्ञानिक ने जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार कहा है? तो ये कहा गया है हेक्सले ने। हेक्सले जो है ये भौतिक आधार कहा है जीव द्रव्य को जीवन का। बारह नंबर प्रश्न है कि जीवों में अत्यधिक विविधता का क्या कारण है? तो इसका कारण है उत्परिवर्तन। प्लाज्मा झिल्ली किन पदार्थों से निर्मित होती है? तो ये निर्मित होती है आपका ये प्रोटीन से और लिपिड से, इन दोनों से जो है प्लाज्मा झिल्ली निर्मित होती है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित जीवों की कोशिका भित्ति एवं उसके जो है निर्माणकर्ता पदार्थ के आधार पर वर्गों को सम्मिलित करके सही विकल्प का जो आपको चयन करना है। तो एक तरफ आपको जो कोशिका भित्ति दिया गया है और दूसरे तरफ जो आपको निर्माणकर्ता पदार्थ दिया गया है, इसको आपको आपको जो है सम्मिलित करना है। तो देखिए इसको सम्मिलित करिएगा तो एक तरफ पादप कोशिका भित्ति, यह जो है आपका इसका निर्माण जो है सेलुलोज से होता है, और दूसरा है ये आपका जीवाणु कोशिका भित्ति, तो इसका जो निर्माण है ये किससे होता है? ये आपको पेप्टिडोल, यहाँ पर जो पेप्टिडोल लाइकन से होता है। और शैवाल कोशिका भित्ति का जो निर्माण है यह किससे होता है? यह होता है ग्लाइकोप्रोटीन से। और कवक कोशिका भित्ति का जो निर्माण जो निर्माण है यह काइटिन से होता है। ठीक है, इसका मिलान देख लीजिए और आपको कूट भाषा में देना है। कूट भाषा में कौन सा ऑप्शन आप लोग जो है ए को दे दीजिएगा। चलिए अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का ये पंद्रह नंबर प्रश्न है। प्रश्न के कोशिका सिद्धांत प्रस्तुत करने वाले वैज्ञानिक थे, कौन थे? तो वह एम जे स्लाइडेन एवं थियोडोर स्वान। ये जो स्लाइडेन और जो स्वान है ये सबसे पहले जो है कोशिका का सिद्धांत दिए थे। ठीक, सेल थ्योरी इन्होंने जो है प्रस्तुत किया था। अगला सोलह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित वर्गों को सम्मिलित करके सही उत्तर का आपको चयन करना है। देखिए यहाँ से हम लोग का यहाँ से हम लोग का देखिए पहला है कि सबसे बड़ी पादप कोशिका कौन सी हो जाएगी? तो सबसे बड़ी पादप जो कोशिका है वह है यहाँ पर काल काले पाव, यहाँ पर काले पाव टैक्सीफोलिया है। और पुरुषों की सबसे छोटी कोशिका कौन सी है जी? तो पुरुषों की सबसे छोटी कोशिका शुक्राणु होती है। मानव में सबसे बड़ी कोशिका, तो मानव में सबसे बड़ी कोशिका तंत्रिका कोशिका। और सबसे बड़ी कोशिका, तो ये सबसे बड़ी कोशिका जो होती है वो शुतुरमुर्ग का अंडा होता है। इसका मिलान देख लीजिए आप लोग। यहाँ से सबसे बड़ी पादप कोशिका यहाँ पर कार्लेपो टैक्सीफोलिया है। और पुरुषों की सबसे जो छोटी कोशिका होती है वो शुक्राणु होती है यहाँ से यहाँ। और मानव में सबसे बड़ी कोशिका तो ये तंत्रिका कोशिका, और सबसे बड़ी कोशिका तो ये शुतुरमुर्ग का अंडा। चलिए कूट भाषा में आपको देना है तो कूट भाषा में ऑप्शन आप लोग सीधे दीजिएगा।
अगला प्रश्न है कि सूची वन को सूची टू के साथ सम्मिलित करना है। तो एक तरफ जो आपका जो है केंद्रक का खोज, देखिए केंद्रक का खोज किसके द्वारा किया गया था? ये रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। जीव द्रव्य का खोज, तो जीव द्रव्य का खोज जो है डुजार्डिन ने किया था। और जीव द्रव्य का जो नामकरण है ये नामकरण पुरकिंजे के द्वारा किया गया। और राइबोसोम का जो खोज है ये जी ई पोलाइड के द्वारा किया गया था। ठीक, चलिए तो इसका आप लोग आंसर में आपको लोग क्या करना है कि कूट भाषा में आपको देना है, तो कूट भाषा में ऑप्शन आप लोग जो है ए को दे दीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि किस जीव की कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है? देखिए नहीं पाई जाती है तो मानव में नहीं पाई जाती है। कोशिका सिद्धांत का जो है अपवाद क्या है? कोशिका सिद्धांत का जो है अपवाद पूछा गया क्या है? तो इसका जो अपवाद विषाणु है। मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी कोशिका कौन सी है जी? वह सबसे छोटी कोशिका शुक्राणु है। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का है कि निम्नलिखित में प्रारंभिक तथा सरल संरचना वाली कोशिका कौन सी है? तो वह कोशिका है प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं। अगला के पूर्ण विकसित कोशिकाओं का प्रकार है कौन सा? तो वह प्रकार है यूकैरियोटिक कोशिका। अगला तेईस नंबर प्रश्न है कि पादप कोशिकाएं जंतु कोशिकाओं से किसकी अनुपस्थिति के कारण भिन्न होती है? तो ये भिन्न होती है तार, यहाँ पर जो तारा के केंद्रक जिसको जो है सेंट्रियोल कहते हैं, इसके जो है कारण वो भिन्न होती है। राइबोन्यूक्लियो प्रोटीन कण किससे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है राइबोसोम को। सौर ऊर्जा सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है। सौर ऊर्जा जो एटीपी में बदलती है वो क्लोरोप्लास्ट में बदलती है। मानव शरीर में कोशिकीय पाचन में अधिकतम एटीपी अणुओं का निर्माण किस चरण में होता है? तो यह होता है क्रेब्स चक्र में। किसमें? क्रेब्स चक्र में जो एटीपी अणुओं का निर्माण होती है। चलिए सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा विषय जनसंख्या एवं मानव समुदायों के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित है? तो यह संबंधित है जनांकिकी। विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इस अध्ययन को जो एंथोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन याद रखिएगा, एंथोलॉजी कहते हैं।
जैविक जगत में होने वाले कार्य गुण व यहाँ पर जो कार्य गुण व पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं बायोनिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? बायोनिक्स। संवहनी पौधों में जल किसके द्वारा जो ऊपर पहुंचते हैं? तो ये पहुंचते हैं जाइलम ऊतक के द्वारा। ऑप्शन डी सही होगा, जाइलम ऊतक के द्वारा पहुंचते हैं। चलिए अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का इकतीस नंबर प्रश्न है। ये प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा भाग मानव त्वचा का सबसे बाहरी हिस्सा होता है? तो मानव त्वचा का सबसे बाहरी जो हिस्सा होता है वह कौन सा? वह होता है एपिडर्मिस। मांसपेशी को हड्डी से जोड़ने वाले ऊतक को क्या कहते हैं? तो उस ऊतक को कहा जाता है टेंडन। ऑप्शन से याद रखिएगा, उसे टेंडन कहा जाता है। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि रक्त क्या है? तो रक्त जो है यह यहाँ पर एक संयोजी ऊतक है और मानव रक्त का पीएच मान अनुमान क्या होता है, अनुमानित में पूछा गया है। तो ये सात दशमलव चार जो होता है ये मानव रक्त का पीएच मान होता है। अगला प्रश्न है कि रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो यह किया गया था कॉल लैंडस्टीनर के द्वारा जो है रक्त समूह का खोज किया गया। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ पेशियों में संचित होता है? पेशियों में पूछा गया कि संचित होता है तो लैक्टिक एसिड जो है संचित होता है। अगला प्रश्न है कि लाइसोसोम के निर्माण के लिए निम्नलिखित में से कौन उत्तरदायी है? तो इसके लिए उत्तरदायी है गोल्जी यहाँ पर उपकरण। ये जो गोल्जी उपकरण होता है ये लाइसोसोम के निर्माण में उत्तरदायी होता है। निम्नलिखित में कौन कोशिका की अंतःरोसी में यहाँ पर अंतःरोसी में क्रियाओं के परिचालन के लिए ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है? तो ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है एटीपी। अगला पॉइंट यहाँ से उनचालीस नंबर है, निम्नलिखित में कौन सी संरचना मानव शरीर को गर्म रखने हेतु तो उत्तरदायी होती है? तो उत्तरदायी होती है यहाँ पर वाष्पमय ऊतक। ये जो वाष्पमय ऊतक होती है वह शरीर को गर्म रखने हेतु तो उत्तरदायी होती है। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का चालीस नंबर कह रहे कि हिस्टोलॉजी के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसमें जो ऊतक का अध्ययन किया जाता है। निम्नलिखित में से पादप ऊतकों का एक प्रकार नहीं है, कौन सा? तो इसमें से नहीं है पूछा गया। देखिए यहाँ पर उपकला ऊतक जो ये पादप ऊतकों का प्रकार नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का है कि निम्नलिखित कोशिकांग में किसमें जो है न्यूक्लिक अम्ल नहीं पाया जाता है? तो न्यूक्लिक अम्ल यहाँ पर जीव द्रव्य कला में नहीं पाई जाती है। अगला प्रश्न है कि फ्लोएम का मुख्य कार्य क्या है? फ्लोएम का मुख्य कार्य होता है पत्तियों द्वारा निर्मित भोजन को पौधों के विभिन्न भागों तक जो है पहुंचाना, ये फ्लोएम का कार्य होता है। अगला प्रश्न हम लोग का तैंतालीस चौवालीस नंबर प्रश्न है। प्रश्न कह रहा है कि किस पादप ऊतक में चालनी नलिकाएं एवं सह कोशिकाएं पाई जाती है? किसमें? तो ये फ्लोएम में पाई जाती है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस एक कोशिकीय कोशिकांग समूह में डीएनए होता है? तो डीएनए जो होता है ये किसमें होता है? ये सूत्रकणिका, केंद्रक और हरित लवक, इन सभी में जो है ये क्या होता है? यहाँ पर इन सभी में जो है डीएनए होता है, ठीक। अगला प्रश्न यहाँ से छियालीस नंबर है। प्रश्न है कि चिकनी अंतःप्र, यहाँ पर जो चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका के अनुरूपक, यहाँ पर जो सॉरी अनुपूरक कार्यों में से एक कार्य है कौन सा? तो एक कार्य है कि लिपिड संश्लेषण है इसका एक कार्य। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का ये सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो ये किया गया था मेयर ने। वह ऊतक जिसका निर्माण भ्रूणीय मध्य स्तर यानी कि मेसोडर्म से होता है वह कहलाता है, तो वह कहलाता है संयोजी ऊतक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि रुधिर एवं लसिका किस प्रकार के ऊतक हैं? तो रुधिर और जो ये लसिका होते हैं यह ऊतक होते हैं तरल संयोजी ऊतक के। अगला प्रश्न है कि मानव शरीर के लिए किस अंग को लाल रक्त कणिकाओं का जो कब्रिस्तान कहा जाता है? तो ये कहा जाता है प्लीहा को लाल रक्त का कब्रिस्तान कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा ऊतक घाव भरने में सहायक होता है? तो घाव भरने में सहायक जो उपकला ऊतक है यह घाव भरने में सहायक होता है। अगला प्रश्न है कि एक वयस्क मन एक वयस्क पुरुष के लिए सामान्य हीमोग्लोबिन की मात्रा प्रति 100 एम एल रक्त कितनी होती है? तो यह होती है मात्रा चौदह दशमलव पाँच जी एम होती है, ठीक। प्राणी कोशिका में कोशिकीय श्वसन का स्थान कौन सा है? तो वह स्थान है माइटोकॉन्ड्रिया। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से चौवन नंबर है कि कंडराएं जिनके माध्यम से मांसपेशियां हड्डियों से जुड़ी होती है, निम्नलिखित में से किस एक लंबे रेशेदार प्रोटीन के दृढ़ संघन बंडल होती है? यहाँ पर दृढ़ संघन बंडल होती है, तो यह बंडल होती है कोलेजन की। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का पचपन नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने कोशिका की खोज की थी? तो कोशिका का खोज सबसे प्रथम रॉबर्ट हुक ने किया। किस कोशिकांग को कोशिका का ऊर्जा घर यानी कि power house of the cell कहा जाता है? तो ये कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को।
चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का संतावन नंबर है कि निम्नलिखित में से जंतु, यहाँ पर जो है जंतु ऊतकों का एक प्रकार है, कौन सा? ये जो आपका उपकला ऊतक है, संयोजी ऊतक है, पेशी ऊतक है, ये सभी जो है ये जंतु ऊतकों का प्रकार है। निम्नलिखित में से किस एक जीव में संवहन ऊतक पाए जाते हैं? संवहन ऊतक ये मार्सिलिया में पाए जाते हैं। अगला है कि पादप के जड़ों तथा तनों के सिरों पर किस प्रकार के जो ऊतक पाए जाते हैं? तो इसमें ऊतक पाए जाते हैं शीर्षस्थ विभाज्य ऊतक पाए जाते हैं। शीर्षस्थ विभाज्य ऊतक जो है इन सभी के पादप के जड़ों एवं तनों के सिरों पर पाए जाते हैं। उपकला ऊतक जंतुओं में कौन सा कार्य करते हैं? तो यह जंतुओं में कौन सा कार्य पूछा गया करते हैं? तो देखिए यहाँ पर जल अवशोषण, भोजन अवशोषण और रक्षात्मक आवरण का जो निर्माण, इन सभी कार्य जो होता है ये उपकला ऊतक जंतुओं में होते हैं। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का कि विभिन्न कोशिकाएं एवं उनकी जो आवृत्ति आप लोग थोड़ा सा एक नज़र में देख लीजिए। यहाँ से हम लोग का लाल रक्त कोशिकाएं हैं तो ये उभयावतल तंत्रिका कोशिकाएं ये लंबी पतली एवं शाखान्वित और जीवाणु कोशिकाएं ये वक्रित छड़ के आकार की और शैवाल कोशिकाएं ये अंडाकार एवं कस यहाँ पर जो है कसाव युक्त होती है। और अगला यहाँ से हम लोग का ये पादप कण है तो ये गोलाकार एवं कटेदार होता है, ठीक। चलिए अगला जो हम लोग का यहाँ से अध्याय चार शुरू होता है जिसमें पादपों की आधारिकी से हम लोग का प्रश्न शुरू होता है। देखिए पहला जो प्रश्न है ये प्रश्न है कि कुछ जड़ें जो मूलांकुर के अतिरिक्त पादप के किसी अन्य भाग से उत्पन्न होती है वह कहलाती है, तो वह कहलाती है अपस्थानिक जड़ कहलाती है। क्या कहलाती है? अपस्थानिक जड़ कहलाती है। ऑप्शन बी सही होगा। दूसरा प्रश्न है निम्नलिखित में से तने का रूपांतरण नहीं है, कौन सा? तो ये जो शकरकंद है ये तने का रूपांतरण नहीं है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरण तना है? रूपांतरित पूछा गया कौन सा तना है, तो ये आलू जो होता है ये तना होता है। अदरक एक राइबोसोम है जो डॉट डॉट है, क्या है? अदरक जो होता है एक राइबोसोम है और यह जो है एक भूमिगत तना है। आभासी फल का एक उदाहरण है, कौन सा? सेब। हल्दी के किस भाग से हल्दी पाउडर प्राप्त किया जाता है? तो हल्दी पाउडर जो है सूखे हुए प्रकंद से प्राप्त किए जाते हैं हल्दी पाउडर। प्याज में खाद्य पदार्थ किस रूप में जो है संचित होते हैं? तो ये संचित होते हैं प्याज में सेलुलोज के रूप में। अगला प्रश्न हम लोग का है कि घटपर्णी के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक घट में रूपांतरित होता है? तो एक घट में रूपांतरित पत्ता होता है।
अगला प्रश्न है कि जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे, पौधों का जो सबसे महत्वपूर्ण अंग है कौन सा? तो वह अंग है पुष्प। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का दस नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न है कि कंचन एक उन्नत किस्म है किसका? तो यह एक उन्नत किस्म है आंवला की। निम्नलिखित फलीदार पौधों में से कौन है पेट्रोपादप भी है? यहाँ पर पेट्रोपादप भी है कौन सा? तो ये एक जो करंज होता है, ऑप्शन डी देख लीजिए, जो करंज होता है ये पेट्रोपादप है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से बारह नंबर है कि प्रकाश के निम्नलिखित प्रकारों में से किनका पौधों के द्वारा जो है तीव्र अवशोषण होता है? तो ये नीला और लाल का जो है पौधों के द्वारा तीव्र अवशोषण होता है। पुष्पी पादपों के बीज किससे निर्मित होते हैं? तो ये निर्मित होते हैं बीजांड से। ऑप्शन सी सत्य होगा, बीजांड से निर्मित होते हैं। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में कौन सा अलैंगिक प्रजनन का एक प्रकार नहीं है? तो अलैंगिक प्रजनन का एक प्रकार जो है परानिषेचन है, ये नहीं है। अगला पंद्रह नंबर प्रश्न देखा जाए, प्रश्न है कि सूची वन को सूची टू से सम्मिलित कीजिए और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर आपको चुनना है। देखिए यहाँ से हम लोग का ये फल जो होता है तो ये फल अंडाशय से, और बीज जो होता है तो ये बीज आपका बीजांड से, काष्ठ है ये काष्ठ कहाँ से, ये काष्ठ हो जाएगा तना से, और जो मंड होता है वो पत्ती से हो जाएगा। ठीक, इसका मिलान आप लोग देख लीजिए और इसमें कूट भाषा में आपको देना है तो कूट भाषा में आप लोग ऑप्शन जो है बी को दे दीजिएगा। ठीक है, यहाँ से ऑप्शन आप लोग बी को कूट भाषा में दे दीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से सोलह नंबर प्रश्न है। प्रश्न के निम्नलिखित में से कौन सा पादप रेशा तने से प्राप्त होता है? पूछा गया कि कौन सा पादप रेशा जो है जो कि तने से प्राप्त होता है, तो हम लोग का राइट आंसर होगा सनई जो है तने से प्राप्त होता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि निम्न में से कौन सा उपकरण सर जगदीश चंद्र बोस के द्वारा पौधों में वृद्धि के मापन हेतु निर्मित किया गया था? तो ये यहाँ पर केस्कोग्राफ जो है ये केस्कोग्राफ जगदीश चंद्र बोस के द्वारा विकसित किया गया था, जो कि पौधों में वृद्धि ये निर्मित होता है। निम्नलिखित में से पुस्ता जड़ों के उदाहरण है कौन सा? पुस्ता जड़ देखिए यहाँ पर बादाम है, पीपल है, रबड़ का पेड़ है, ये सभी जो है आपका पुस्ता जड़ों का उदाहरण है। अगला देखिए पुस्ता जड़ वह होते हैं जलीय भागों में तने के आधार को विकसित करने वाले ये जड़ क्षैतिज रूप में होती है, जो एक साथ मूसला जड़ों एवं तनों के आधार से विकसित होती है। उदाहरण जैसे बादाम हो गया, पीपल, रबड़ आदि के पौधे हो गए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का उन्नीस नंबर है कि वाष्पोत्सर्जन के लिए पौधों की निम्नलिखित संरचनाओं में से कौन उत्तरदायी है? तो इसके लिए उत्तरदायी होता है रंध्र एस्टोमटा।
अगला प्रश्न है कि एक ही पौधों के एक पुष्प के परागकोश से परागण का उसी पौधों के दूसरे पुष्प की वर्तिकाग्र में स्थानांतरण के स्थानांतरण कहलाता है। तो ये स्थानांतरण जो है सजात पुपी यहाँ सॉरी यहाँ पर सजात पुष्पी जो है परागण कहलाते हैं। फलों के मीठा स्वाद का कारण क्या होता है? तो इसके मीठा स्वाद का कारण होता है फ्रक्टोज। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस वर्ग में आप उस पौधों को रखेंगे जिसमें बीजाणु उत्पन्न होते हैं तथा संवहन ऊतक पाए जाते हैं परंतु बीज नहीं पाए जाते हैं? इसको किस श्रेणी यानी कि किस वर्ग में इसको रखा जाएगा? तो इसको रखा जाएगा टेरिडोफाइटस के वर्ग में। ठीक, चलिए अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का तेईस नंबर प्रश्न है कि कुछ बीजीय पौधों में बीज नग्न होते हैं यानी कि छोटे होते हैं। यहाँ पर नग्न नग्न है, छोटा नहीं है पर नगण्य हो, नग्न होते हैं। ठीक है, नग्न का मतलब जो होता है बिना कपड़े का, तो नग्न होते हैं। ऐसे पौधे किस समूह में रखे जाते हैं? तो ये रखे जाते हैं जिम्नोस्पर्म में। फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो फूलों का अध्ययन को जो एंथ्रोलॉजी कहते हैं। अगला प्रश्न हम लोग का है कि लीवर क्या है? ये जो लीवर वर्ट है पूछा गया कि क्या है, तो यह जो है एक स्थलीय पौधा है जो जड़ तना पत्ती में जो है विभेदित नहीं होता है। अगला पॉइंट हम लोग का प्रश्न है कि स्वपरागण का अर्थ है क्या? तो इसका अर्थ होता है कि पराग कोश से उसी पुष्प के वर्तिकाग्र तक पराग का जो है स्थानांतरण जो होता है ये स्वपरागण होता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि भ्रूण किसमें मिलता है? तो भ्रूण जो होता है वो आपको बीज में मिलता है। माँ पौधे की भांति पौधा मिलता है किसका? यहाँ पर किससे मिलता है पूछा गया कि माँ पौधे की जो मदर प्लांट की भांति पौधे मिलता है किसका? ये ताना काट से। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का उनतीस नंबर है। यह प्रश्न है कि पुष्प के नर तथा मादा जननांग का युग्म है कौन सा? तो वह है पुमंग एवं जयांग। अगला हम लोग का पुष्प के भाग दिए गए, पार्ट्स ऑफ फ्लावर। देखिए यहाँ से हम लोग का कौन कौन से होते हैं, तो बाह्य दलपुंज होता है, दलपुंज होता है, पुमंग होता है और जयांग होता है। चलिए अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का ये यहाँ पर और दिया गया है उसी के बारे में कह रहा है कि बाह्य दलपुंज एवं दलपुंज को पुष्प का सहायक अंग या फिर अनावश्यक भाग तथा पुमंग एवं जयांग को जो है पुष्प का आवश्यक भाग कहा जाता है। पुमंग एवं जयांग पुष्प के वास्तविक जनन भाग हैं। पुमंग पुष्प का जो है नर जनन भाग तथा जयांग जो है यह मादा का जनन भाग होता है। ठीक, याद रखिएगा पुमंग जो होता है ये नर का जनन भाग है और जयांग जो होता है वो मादा का जनन भाग होता है।
अगला प्रश्न हम लोग का तीस नंबर है। ये प्रश्न है कि पादप जड़ों के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य है कि ये प्रकाश स्रोत की दिशा में विकसित होती है, ये कथन असत्य है। अगला पॉइंट यहाँ से इकतीस नंबर है। यह प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस पादप एवं उसके जड़ रूप का सही सुमेलन नहीं है? किसका जो है सही सुमेलन नहीं है? तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर हम लोग का आम अदरक और कालिंद जड़, ये आपका जो है गलत है। आम अदरक का जो है ये आपको कालिंद जड़ नहीं होगा। बाकी जो है डहेलिया पुलकित, ये यहाँ पर जो डहेलिया जो है ये पुलकित जड़ होगा। और बरगद जो है ये बरगद रबड़ ये आपका स्तंभ मूल होगा। और मक्का गाना जो होगा ये अपस्तंभ मूल होगा। लेकिन यहाँ पर आम अदरक ये कंदिल जड़े ये गलत है, ठीक है। बाकी तीन यहाँ पर सही है, आपको याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि पादप के कायिक अंगों में शामिल नहीं है। तो पादप के कायिक अंगों में जो शामिल नहीं है वो बीज नहीं है। निम्न में से परजीवी पौधों की पहचान करना है। परजीवी पौधों की पहचान करना है, इसमें हम लोग का अमरबेल जो है ये परजीवी पौधा है। ऐसे पौधे जिनके बीज के चारों ओर आवरण नहीं पाया जाता है वह कहलाते हैं, तो वह अनावृत बीजी कहलाते हैं। पौधों में अर्धसूत्री विभाजन के अध्ययन के लिए सबसे उपयुक्त भाग होता है कौन सा? तो वह उपयुक्त जो भाग होता है वह पराग कोश होता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट यहाँ से हम लोग का प्रश्न के सूची वन को सूची टू के सम्मिलित करके कूट का जो है आपको सही विकल्प का चयन करना। तो देखिए यहाँ से हम लोग का ये जो लहसुन प्याज है, ठीक है, लहसुन प्याज जो ये आपका सल्क कंद होगा और ये जो हल्दी केला अदरक है ये आपका प्रकंद है। अरबी जिमिन कंद, यहाँ पर जो जिमी कंद है तो ये हो जाएगा आपका घन कंद और जो आलू होता है ये स्तंभ कंद होगा, ठीक है। इसका मिलान आप लोग देख लीजिए और आपको कूट भाषा में देना है तो कूट भाषा में आप लोग ऑप्शन जो है बी को दे दीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे रेशेदार जड़ तंत्र कहा जाता है? तो ये आपको अपस्थानिक जड़ तंत्र को जो है रेशेदार जड़ तंत्र है। निम्नलिखित में कौन सा पादप हार्मोन नहीं है? तो पादप हार्मोन इसमें से आपका इंसुलिन जो है वो नहीं है। चलिए अगला प्रश्न है कि विश्व का सबसे छोटा एवं सबसे बड़ा पुष्प क्रमशः कौन सा है? तो वह है वुल्फ, यहाँ पर जो वुल्फिया जो होता है और एवं रेफलेसिया ये विश्व का सबसे बड़ा और छोटा जो है, ठीक, यहाँ पर विश्व का सबसे छोटा एवं सबसे बड़ा तो रेफलेसिया बड़ा हो जाएगा और वुल्फिया जो है ये सबसे छोटा होगा। कच्चे फल को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें आपको एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है।
अगला प्रश्न है कि पादपों के तनों से संबंधित सत्य कथन की पहचान करना है। तो इसमें से हम लोग का कौन सा होगा? देखिए उपयुक्त में से सभी होगा, जैसे कि तनों का विकास प्रांकुर से होता है और ये सामान्यतः प्रकाश की ओर तथा भूमि की विपरीत दिशा में विकसित करते हैं। तनों पर जो है पर्व एवं पार्वसंधियाँ पाई जाती है। उपयुक्त में से सभी जो कथन है वो सत्य है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न बयालीस नंबर है कि विश्व का सबसे सॉरी विश्व का सर्वाधिक ऊंचा पौधा कौन सा है? तो वह है आपका यूकेलिप्टस का पौधा जो होता है वो सबसे ऊंचा होता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का तैंतालीस नंबर है, कह रहे कि अदरक एक तना है जड़ नहीं, ऐसा क्यों? तो ऐसा यह जो है यह पर्व और पर्व संधियों से युक्त होता है, इसलिए आपका अदरक जो होता है वो तना है बल्कि जड़ नहीं है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें जो है आपका रतन जोत जो कि जेट्रोफा नाम का एक पौधा वनस्पति होता है, इसका प्रयोग जो बायोडीजल बनाने में किया जाता है। निम्नलिखित में कौन अधिकतम कुशलतापूर्वक और सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो कौन करता है? यह करता है क्लोरेला। ये जो क्लोरेला है सो यहाँ पर कुशलतापूर्वक जो है रासायनिक ऊर्जा को परिवर्तित, यहाँ पर जो है सौर ऊर्जा को, यहाँ पर सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है क्लोरेला। अगला प्रश्न है कि पौधों में फ्लोएम मुख्यतः किस कार्य के लिए उत्तरदायी है? तो यह उत्तरदायी है आहार वहन के लिए। पारिस्थितिकीय वर्गीकरण के अंतर्गत पादपों का कौन सा जो है वर्ग नहीं आता है? तो इसमें जो है अधिपादप नहीं आता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि नर पुष्प तथा मादा पुष्प दोनों को जन्म देने वाला पादप क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है उभयलिंगी श्रेय कहलाता है। क्या कहलाता है? उभयलिंगी श्रेय है। प्रकाश संश्लेषण में किस रंग का जो प्रकाश सबसे अधिक प्रभावकारी होता है? तो इसमें लाल का जो है सबसे अधिक प्रभावकारी होता है। अगला यहाँ से पचास नंबर प्रश्न है, कहे कि वायु की सॉरी यहाँ पर वृक्ष की आयु का निर्धारण कैसे किया जाता है? तो ये निर्धारण जो किया जाता है यह आपको वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर जो है किया जाता है। उसमें इस प्रकार का कुछ वलय होता है उसी के आधार पर किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि हरे पौधों के द्वारा प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में प्रयुक्त सौर ऊर्जा का रूपांतरण किस रूप में होता है? तो ये होता है रासायनिक ऊर्जा में।
अगला कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति आवश्यक नहीं है? तो इसमें ऑक्सीजन की जो उपस्थिति है कोई आवश्यक नहीं है, ऑप्शन बी याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि ऑक्सीजन जो प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होती है किससे प्राप्त होती है? ये ऑक्सीजन जो होता है इसमें जल से प्राप्त किया जाता है। चाय की पत्तियों में पाए जाने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण उत्तेजक कौन सा है? तो वह उत्तेजक है कैफीन। चलिए अगला यहाँ से हम लोग का कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कह रहे कि एक बीजपत्री एवं द्विबीजपत्री में अंतर होता है क्या? तो एक बीजपत्री एक तरफ है और एक तरफ द्विबीजपत्री है। इसमें बीज में केवल एक बीजपत्र उपस्थित होते हैं और इनमें जो है द्विबीजपत्र उपस्थित होते हैं। इसकी जड़ें प्रायः अधिक विकसित नहीं होती है, किसकी? एक की, और द्वितीय की जो जड़ें हैं ये इसमें थोड़ा सा वृद्धि पाई होती है, यहाँ पर द्वितीय की वृद्धि पाई जाती है। अगला फैक्ट क्या है? तो इसके पुष्पों के भाग तीन या चार के गुणांक में होते हैं और इसके पुष्पों का जो भाग चार या पाँच के गुणांक में होते हैं। इसके संवहन पुल में कैम्ब्रियम पर जो कैम्बियम में अनुपस्थित होते हैं और इसमें इसके संवहन पुल में जो है कैम्बियम जो होता है उपस्थित होता है, यानी कि मौजूद होता है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि भूमिगत तनों का रूपांतरण, जैसे कि प्रकंद जो होता है ये, ये अमरद, हल्दी, केला, बांस, स्तंभ कंद ये आलू आलू रतालू शकरकंद हो जाएगा और सल के कंद में प्याज, लहसुन और ट्यूलिप हो जाएगा और घन कंद में आपको अरबी, जिमी कंद और ग्लैडियोलस जो होंगे ये सभी घन कंद के उदाहरण है। ठीक, चलिए अगला जो हम लोग का प्रश्न शुरू होता है वो अध्याय पाँच से प्रश्न शुरू होता है, जिसमें पादप रोग से हम लोग प्रश्नों को देखेंगे। पहला जो प्रश्न है ये कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? कौन जो है सही सम्मिलित नहीं है? तो इसमें हम लोग का धान ये हरित बाल, वजरा ये अर्ग, यहाँ पर जो अरगट है और मटर में जो है बुकनी यानी कि पाउडरी मिड्यूल मिल्ड्यू और चना में आपका उकठा। तो देखिए इसमें हम लोग का देखना है कि कौन सा जो है गलत सम्मिलित है। तो ये धान में एक जो यहाँ पर बीमारी है हरित बल ये नहीं होता है और बाकी जो तीन ये बीमारियाँ हैं वो सही है। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि मक्का की पत्तियों के शीर्ष का सफ़ेद होना ये सूचक है किसका? ये सूचक होता है जिंक की कमी का, यानी कि जेडन की कमी से होता है। पौधों में व्हाइट बड रोग किसकी कमी से होता है? व्हाइट बड रोग जो है पौधों में किसकी कमी से होता है? तो ये जिंक की कमी से होता है। अगला प्रश्न है कि सफ़ेद कीट एक महत्वपूर्ण कवक रोग है किसका? तो ये सरसों का एक रोग है। कर्नाल वंट किस फसल का रोग है? यह जो है गेहूं का एक रोग है।
अगला प्रश्न है कि धान का टुगरो विषाणु प्रसारित होता है, यह प्रसारित होता है हरी पत्ती के फुदके द्वारा। आलू में ब्लैक हॉट रोग का कारण कौन सा है? तो इसका कारण है ऑक्सीजन की कमी के कारण जो है ये ब्लैक हॉट रोग होता है आलू में। Yellow vein mosaic, yellow vein mosaic ये किस फसल की गंभीर बीमारी है? तो ये बीमारी है एक भिंडी की। चलिए अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का नौ नंबर प्रश्न है। प्रश्न है कि पादप रोगों का सबसे महत्व यहाँ पर सबसे जो है उत्तरदायी कारक कौन सा है? तो उत्तरदायी कारक है यहाँ पर फफूंदी। नींबू का डाईवैक रोग का कारण है, किसकी कमी से होता है नींबू में डाईवैक रोग? तो ये होता है तांबे की कमी से। चलिए और अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का जीवाणु जनित पादप रोग और रोग के यहाँ से हम लोग का कारक है कुछ, तो आप लोग इसको देख लीजिए। देखिए प्रश्न है हम लोग का एक तरफ है आलू का शैथिल रोग, ये आपको यहाँ पर जो है यहाँ पर अस्यूडोमोनास सोलेनेसिएरम के कारण होता है। और धान का जो अंगमारी रोग है ये आपको जैंथोमोनास ओराइजी के कारण होता है। नींबू का कैकर रोग जो होता है ये जैंथोमोनास सिट्री के होता है कारण। और गेहूं का जो ये टुंड्र रोग होता है वह कोरिनोबैक्टीरियम यहाँ पर जो बैक्टीरियम ट्रिटिकी के कारण होता है। और एल यहाँ पर angular leaf spot of cotton ये आपको जैंथोनो यहाँ पर जो जैंथोमोनास मालवेसीरम के कारण होता है। और सेब, गुलाब, टमाटर टमाटर और ट्यूमिफासियंस ये जो होता है आपका इसमें एग्रोबैक्टीरियम क्राउन गाल के कारण होता है। और आलू का जो स्क्वाइब होता है ये आस्ट्रेपो यहाँ पर स्ट्रेटोमाइसिज स्कैबजी के कारण होता है। तंबाकू का शैथिल रोग ये आपको अस यहाँ पर जो है यहाँ पर अस्यूडोमोनास सोलेनेसिया सेलोसिएरम के कारण होता है। और टमाटर का जो शैथिल रोग है ये आपको एसड्यू यहाँ पर एसड्यू अस्यू अस्यूडोमोनास सोलेनेरियम के कारण होता है। और और यहाँ पर हम लोग का अब जो शुरू हुआ ये अजैविक पादप रोग से है। प्रश्न है हम लोग का कि नींबू में जो डाईवैक रोग है ये कॉपर की कमी से, और आंवले में जो है आंतरिक निक्रोसिस ये आपको बोरॉन की कमी से, नींबू में लिटिल लीफ रोग ये कॉपर की कमी से, आम में लिटिल लीफ रोग ये जस्ता की कमी से, मटर में जो मार्स रोग ये मैग्नीज की कमी से होता है।
अगला है कि धान में खैरा रोग ये तो जिंक की कमी से होता है। फूलगोभी में व्हिप टेल रोग ये आपको यहाँ पर जो है मॉलिब्डेनम की कमी से होता है। और चुकंदर में हार्ट रॉट रोग जो होता है ये बोरॉन की कमी से, आलू का ब्लैक हार्ट रोग भंडारण में ओटू की कमी से होता है। और फूल गोभी में जो ब्राउनिंग रोग होता है ये बोरॉन की कमी से होता है, ठीक। चलिए तो यहाँ तक हम लोगों का जो पादप रोग हुआ कंप्लीट हो गया। और अब जो हम लोग का ये प्रश्न है ये पोषण यानी कि न्यूट्रिशन से हम लोग का प्रश्न जो है शुरू हुआ। ये अध्याय हम लोग का छः है। पहला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। कार्बोहाइड्रेट की तुलना में वसा समान मात्रा कम ऊर्जा प्रदान करती है और प्रोटीन की वृद्धि के लिए आवश्यक है। विटामिन रोगों से शरीर की रक्षा करते हैं। तो इसमें हम लोग का कौन सा होगा, इसमें देखिए आपको देखना है कि कौन सा कथन सत्य है। तो इसमें हम लोग का ये जो दोनों कथन है वो सत्य है। यहाँ से ऑप्शन हम लोग का सी जो है वो सही होगा, ठीक। अगला प्रश्न है, दूसरे नंबर प्रश्न करें कि आधुनिक विज्ञान में प्रोटीओमिक्स की उपयोगिता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि पोषक स्तर का अध्ययन, दूसरा है कि कैंसर रोग को समझना, और तीसरा है कि पौधों में अनुवांशिक भिन्नता का पता लगाना, चौथा है कि विभिन्न रोगों के विरुद्ध नई दवाइयाँ निर्मित करना। इसमें से आपको देखना है कि नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर को चुनना है। तो इनमें से जो है चारों के चारों जो है वो सही है, ठीक। चलिए तीसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से परिपूर्ण कर देती है। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी फसल जो है कि मृदा को नाइट्रोजन से परिपूर्ण कर देती है, तो ये मटर की पौधा। अगला चौथा प्रश्न है, प्रश्न के निम्नलिखित में से यौगिकों के किस समूह को सहायक आहार कारक कहा जाता है, तो यह कहा जाता है विटामिन को। वह खाद्य जो किसी एथलीट को तत्काल ऊर्जा प्रदान करता है, तो तत्काल ऊर्जा जो है ग्लूकोज प्रदान करता है। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का छठा प्रश्न है, प्रश्न करें कि निम्नलिखित में से कौन प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है, तो प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत मूंगफली होगा। मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है कहाँ, ये मानव शरीर में जो विटामिन ए है यह यकृत में भंडारित होता है। आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन से विटामिन्स जल में घुलनशील है। देखिए जल में घुलनशील विटामिन्स की बात करें तो विटामिन बी और जो सी होता है ये जल में घुलनशील विटामिन है। अगला है कि विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। पेलाग्रा और स्कर्वी क्रमशः किन विटामिनों की कमी के कारण होते हैं, तो ये होता है विटामिन बी थ्री के और विटामिन सी की कमी से, ठीक है। स्कर्वी जो है विटामिन सी की कमी से और पेलाग्रा जो है ये विटामिन बी थ्री के कमी से।
अगला यहाँ से ग्यारह नंबर प्रश्न हम लोग का है कि कोली कैली, यहाँ पर जो कोली कैलीफेरॉल रासायनिक यौगिक का जो है सामान्य नाम क्या है? तो इसका सामान्य नाम होता है विटामिन डी। मछली से प्राप्त होने वाला क्वाड लीवर तेल ये किस विटामिन से समृद्ध होता है? तो यह विटामिन डी से जो है समृद्ध होता है। अगला यहाँ से विटा निम्नलिखित में से किस विटामिन को हार्मोन माना जाता है? यहाँ पर किस विटामिन को जो है पूछेगा कि हार्मोन माना जाता है, तो विटामिन डी को जो है हार्मोन माना जाता है। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का चौदह नंबर है, ये प्रश्न है कि निम्नलिखित में से युग्म, यहाँ पर जो युग्म सही सुमिलित है कौन सा? तो इसमें हम लोग निम्नलिखित में से कौन से युग्म सही सुमिलित है और इसमें आपको जो कूट भाषा में भी देना है। तो पहला है कि फ्लोरीन ये हड्डी, आयरन ये रक्त, कैल्शियम हड्डी, मैग्नीशियम क्लोरोफिल और सोडियम जो है ये तंत्रिका आवेग। तो इसमें हम लोग का जो सम्मिलित है, देखिए यहाँ से फ्लोरीन जो हड्डी वाला ये सिर्फ सम्मिलित नहीं है, बाकी जो यहाँ से तीन है, चार है, ये चारों का चारों सम्मिलित है। चलिए अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का पंद्रह नंबर है। प्रश्न के निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए आवश्यक है? प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए जो आवश्यक है वो विटा वो कौन सा पूछा कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए आवश्यक है? तो सी ओ टू। सोलह नंबर प्रश्न हम लोग का है कि सूची वन को सूची टू से सम्मिलित कीजिए, एक तरफ खनिज है और उसके जो है स्रोत दिया गया है। तो इसमें हम लोग का राइट आंसर होगा, देखिए यहाँ से लोहा है तो ये लोहा पालक से हो जाएगा। पोटेशियम, ये पोटेशियम कहाँ से? ये पोटेशियम आपको केला और खजूर से मिल जाएगा। आयोडीन, आयोडीन जो होता है ये आपको आयोडीन युक्त सामान्य नमक से, और कैल्शियम जो है ये आपको दूध एवं अंडे से प्राप्त हो जाएगा। ठीक, चलिए इसमें आपको कूट भाषा में देना है तो कूट भाषा में आप लोग ऑप्शन जो है ए को दे दीजिएगा। अगला यहाँ से हम लोग का सत्रह नंबर प्रश्न है कि ट्राइग्लिसराइड क्या है? तो ये ट्राइग्लिसराइड जो है यह एक वसा है। अल्फा कैरोटीन नामक प्रोटीन किसमें उपस्थित होता है? तो यह उपस्थित होता है त्वचा में। अगला यहाँ से प्रश्न है कि खाद्य पदार्थ में मिलाए जाने के बाद खाद्य पदार्थ में मिलाए जाने के बाद अपनी श्वसन प्रक्रिया के दौरान खमीर यानी कि ईस्ट निम्नलिखित में से क्या उत्पादित करते हैं? तो ये उत्पादित करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। प्रश्न के सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है, एक तरफ विटामिन का नाम नाम है और एक तरफ जो रासायनिक यौगिक है। तो देखिए इसमें हम लोग का विटामिन ए है, ये जो विटामिन ए होता है इसका रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल है। और विटामिन बी है तो विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या होता है? इसका थायमिन होता है। और विटामिन सी का जो होता है वो एस्कॉर्बिक एसिड होता है और विटामिन ई का जो होता है वो टेकोफेरॉल होता है। ठीक, चलिए इसमें आपको कूट भाषा में देना है तो कूट भाषा में आप लोग ऑप्शन जो है डी को दे दीजिए। चलिए अगला प्रश्न है कि एक संतुलित आहार में क्या पाया जाता है? तो संतुलित आहार में एक बटे दो प्रोटीन, एक बटे चार वसा और तीन बटे पाँच जो है कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक। अगला बाईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विटामिन में नाइट्रोजन होती है? तो नाइट्रोजन किसमें होती है? ये आप विटामिन बी में नाइट्रोजन होती है। पौधों व जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट का संचयन किस रूप में होता है? तो यह होता है क्रमशः स्टार्च व ग्लाइकोजन के रूप में। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा पौधों के लिए जो है सूक्ष्म पोषक नहीं है? देखिए यहाँ पर पौधों के लिए सूक्ष्म पोषक पूछा गया कौन सा नहीं है, तो मैग्नीशियम। रासायनिक तौर पर रेशम के रेशों मुख्य रूप से क्या होते हैं? तो ये होते हैं प्रोटीन। अगला यहाँ से छब्बीस नंबर प्रश्न है कि मसूढ़ों में रक्तस्राव, दांतों का गिरना, अस्थियों का भंगुर होना एवं घाव में घाव भरने में देरी होना निम्नलिखित में से ये किस विटामिन की कमी से होता है? तो ये होता है विटामिन सी की कमी से। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का जो प्रश्न है ये अध्याय सात से शुरू होता है, जिसमें आपको रोग एवं प्रतिरक्षा से हम लोग का प्रश्न शुरू होता है। प्रश्न के निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, एक तरफ विटामिन है और एक तरफ रोग है। तो ये साइनोकोबालामिन, ये जो साइनोकोबालामिन है ये जीरोफ्थैल्मिया है, फिर आपका रेटिनॉल है तो ये परनीसिया, यहाँ पर जो परनीसियस एनीमिया, यहाँ पर एनीमिया और कैल्सीफेरॉल आपको आस्टियो, यहाँ पर जो एस्टियोमलेशिया, तो इसमें देखना है कि कौन कौन से जो सम्मिलित है। तो हालांकि इसमें से हम लोग का सम्मिलित की बात करें तो केवल सी जो है सम्मिलित है, यानी कि ऑप्शन हम लोग का सी इसमें सत्य होगा। अगला यहाँ से प्रश्न है कि विटामिन बी ट्वेल्व के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि इसकी कमी जो है एनीमिया का कारण बन सकती है। दूसरा है कि यदि कोई व्यक्ति पूर्णतः शाकाहारी है तो इसमें विटामिन बी ट्वेल्व का अभाव हो सकता है और इसकी कमी जो है अधिकांशतः बच्चों में देखी जाती है। कौन सा इसमें कथन सही होगा और कौन सा गलत है? तो देखिए इसमें आपका जो केवल एक कथन जो है सही है। ये क्या है कि इसकी कमी जो है एनीमिया का कारण बन सकती है, ऑप्शन ए हम लोग का सत्य होगा। बाकी जो दो कथन है ये गलत है। अगला यहाँ से हम लोग का तीन नंबर प्रश्न है कि प्रश्न है कि ए ए जी किसके कार्य का सूचक है? तो यह सूचक होता है मस्तिष्क के कार्य का सूचक होता है। निम्नलिखित बीमारियों पर आपको विचार करना है। यहाँ पर डेंगू रक्तस्रावी बुखार, जापानी मस्तिष्क शोथ और यहाँ पर क्षमा, यहाँ पर यक्षमा है। तो ये ट्यूबर, यहाँ पर जो ट्यूबरकुलोसिस है इसमें कह रहा है कि उपयुक्त में से किसका जो है कारण विषाणु वायरस है। तो विषाणु वायरस जो होता है केवल यहाँ पर डेंगू रक्तस्रावी बुखार और जापानी जो मस्तिष्क शोथ है इसी का कारण जो है वो विषाणु वायरस है। बाकी जो यहाँ पर ये तीसरा का नहीं है।
इसमें हम लोग का ऑप्शन जो है ए और दो, केवल एक और दो जो है सही है। अगला पॉइंट यहाँ से निम्नलिखित रोगों में से किसका कारण वायरस नहीं है पूछा गया है। तो इसमें से आपका जो टीटीनेस है, यहाँ पर जो टीनी है, टीनियासिस है, टीनियासिस है, टिटनेस नहीं है, टीनियासिस का जो कारण है वह वायरस नहीं होता है। और बाकी जो डेंगू है, इन्फ्लुएंजा है, खसरा है, इन सभी का जो कारण होता है वो टिटनेस वायरस होता है, ठीक। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का छठा प्रश्न है। प्रश्न कह रहा है कि यदि कोई विश्व में विभिन्न महाद्वीपों देशों मोतेंजी से फैला है तो उसे क्या कहते हैं? तो उससे कहा जाता है पेंडेमिक। क्या कहते हैं? पेंडेमिक। अगला प्रश्न है कि एड्स, क्षय रोग और मलेरिया ये जी एफ ए टी एम से लड़ने हेतु तो वैश्विक कोष के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार दीजिए। यहाँ पर विचार कीजिए। यह डब्ल्यू एच ओ के तहत कार्य करता है और दूसरा है कि यह सरकार, नागरिक समाजों, निजी क्षेत्रों और रोगों से प्रभावित लोगों के बीच एक साझेदारी है। कौन सा इसमें से आपको आप लोगों का जो कथन सही है? तो इसमें हम लोग का जो केवल दो ही कथन सही है, यानी कि यह सरकार, यहाँ पर यह सरकारों, नागरिक समाजों, निजी क्षेत्रों और रोगों से प्रभावित लोगों के बीच जो है कि साझेदारी है, ठीक। ऑप्शन हम लोग का बी सही होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किन रोगों से पीड़ित व्यक्ति जो है नेत्रदान नहीं कर सकता है? एड्स है, रेबीज है, यहाँ पर धन धनु स्तंभ है, हैजा है और हेपेटाइटिस है। तो देखिए नेत्रदान जो नहीं कर सकता है वह आपका इन पांचों रोग जो यदि ग्रसित है तो वह नेत्रदान नहीं कर सकता है। ऑप्शन डी सही होगा। प्रश्न है कि मानवों में निम्नलिखित में से कौन सा एक रोग वायु द्वारा फैल सकता है? तो ये जो यक्ष्मा रोग है वायु के द्वारा ये फैल सकता है। अगला है कि बच्चों में क्वासिक्यो का यहाँ पर जो क्वासियोर कर रोग किस कारण से होता है? तो ये किस कारण से? देखिए ये जो होता है आपको आहार में कार्बोहाइड्रेट और वसा की पर्याप्त मात्रा किंतु प्रोटीन की कमी से होता है, ये आपको जो क्वासिक्योर कर रोग होता है जो, ठीक। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का ग्यारह नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न कह रहा है कि कैनाइन डिस्टेम्पर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। यह एक जो है वंशान यहाँ पर जो विषाणु जनित रोग है और यह रोग हवा के साथ साथ संक्रमित शरीर से होने वाले श्रवण द्वारा भी फैलता है। कौन सा इसमें से हम लोग का कथन सही है? तो इसमें से हम लोग का जो दोनों ही कथन सही है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक यौन संचरित रोग नहीं है? यौन संचारित जो है रोग इसमें से कौन सा नहीं है? तो ये जो स्कर्विक है ये यौन संचारित रोग नहीं है। यदि किसी व्यक्ति के रोग के निदान के पश्चात चिकित्सक रोगी को लौह एवं फोलिक अम्ल की जो है टिकिया लेने की सलाह देता है तो यह व्यक्ति किस रोग से पीड़ित है? तो यह व्यक्ति जो है अरक्तता से पीड़ित है।
अगला प्रश्न है कि कुष्ठ रोग किसके कारण होता है? तो कुष्ठ रोग ये आपको जीवाणु के कमी से होता है। यहाँ पर किसके रोग पूछा गया कुष्ठ रोग किसके कारण होता है, तो ये जीवाणु के कारण होता है, कमी से नहीं, ये कारण से होता है, ठीक। निम्नलिखित में से किसने पेनिसिलियम जीनस, यहाँ पर जो पेनिसिलियम जीनस से प्रतिजैवी उत्पादक कवक फंगस की खोज की, तो ये खोज किया गया था सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का सोलह नंबर है, करें कि निम्नलिखित में कौन सा एक जल संक्रमण रोग है? जल संक्रमण रोग ये पीलिया है। निपाह वायरस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर जो है विचार कीजिए। यहाँ से आपका दो स्टेटमेंट दिया गया है कि निपाह वायरस संक्रमण का नामकरण मलेशिया के एक गांव के नाम पर हुआ है। दूसरा कि यह रोग फ्रूट वैट द्वारा संचरित होता है। कौन सा इसमें सही होगा? इसमें से दोनों जो कथन है वो सही है। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का अठारह नंबर प्रश्न है कि एड्स जिस वायरस के कारण होता है उसका अनुवांशिक पदार्थ है कौन सा? उसका जो अनुवांशिक पदार्थ वह एक स्टैंडर्ड आरएनए है। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसमें अपमिश्रण के कारण ड्रॉप्सी रोग होता है? अपमिश्रण के कारण जो ड्रॉप्सी रोग होता है तो ये होता है सरसों का तेल से। चलिए यहाँ पर आप ये प्रश्न के किस में होता है, तो ये सरसों के तेल में होता है, ठीक। यहाँ पर है कि तपेदिक यानी कि टीबी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही है? यह एक जो जीवाणु के कारण होता है और तपेदिक एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में हवा के माध्यम से संचरित होता है। और इसमें से देखना है कि कौन सा कथन सही है, तो देखिए यहाँ पर जो दोनों कथन सही है कि यह हवा के माध्यम से संचरित होता है और जीवाणु के द्वारा यह होने वाला रोग है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि केरल में वेस्ट नील वायरस रोग का जो है प्राथमिक वाहक है, तो इसका वाहक है मच्छर, यानी कि यह मच्छर से होने वाला रोग है। निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु जनित रोग नहीं है? तो जीवाणु जनित रोग यह मलेरिया जो है नहीं है। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि पेनिसिलिन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पेनिसिलिन के विषय में तो पेनिसिलिन प्रतिरोधी जीवाणु इस प्रतिजैविक को जो है बीटा लैक्टामेज नामक एंजाइम द्वारा जो है निम्नकृत कर सकते हैं। यह कथन जो है आपका सही है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का चौबीस नंबर प्रश्न है कि हैजा के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? हैजा के बारे में तो यह एक रोग है जो संदूषित भोजन या जल का सेवन करने से होता है हैजा रोग।
अगला प्रश्न है कि विषाणु के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? विषाणु के संदर्भ में तो किसी भी विषाणु में आरएनए और डीएनए दोनों मौजूद नहीं होते हैं। विषाणु के प्रोटीन आवरण को कैपिड्स कहा जाता है और चिकनगुनिया और डेंगू विषाणु जनित बीमारियां है। देखिए इसमें से हम लोग का तीनों जो स्टेटमेंट है वो तीनों स्टेटमेंट सही है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला है कि उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में जीका वायरस रोग उसी मच्छर द्वारा फैलता है जिससे डेंगू फैलता है। जीका वायरस रोग का जो है लैंगिक संचरण होना संभव है। कौन सा कथन सही है? दोनों ही कथन हम लोग का इसमें सही है। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि एच वन और एन वन विषाणु का निम्नलिखित में से किस बीमारी के संदर्भ में उल्लेख किया जाता है? तो यह उल्लेख किया जाता है स्वाइन फ्लू के संदर्भ में। निम्नलिखित में यहाँ पर निम्नलिखित रोगों पर विचार कीजिए। यहाँ पर डिप्थीरिया है, छोटी माता है यानी कि चिकन पॉक्स, और चेचक है यहाँ पर स्मॉल पॉक्स है। तो उपायुक्त में से जो है किन रोगों का भारत में उन्मूलन जो है हो चुका है? भारत से जो उन्मूलन हो चुका है किस रोग का? तो इसमें हम लोग का केवल तीन यानी कि चेचक पर ही हम लोग का उन्मूलन हो चुका है। ऑप्शन बी सही होगा। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का उनतीस नंबर है। प्रश्न करें कि संघन मिशन संघन मिशन इंद्रधनुष I am आई के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा जो है सही है? पहला है कि इसका उद्देश्य दो साल से कम आयु के प्रत्येक बच्चों का टीकाकरण करना है। दूसरा है कि इसकी निगरानी प्रगति जो है नामक एक विशेष पहल के यहाँ पर जो पहल के अंतर्गत जो है की जाएगी। कौन सा इसमें कथन सही? इसमें भी कथन आपका जो है दोनों ही कथन सही है, ऑप्शन सी सही होगा। अगला यहाँ से तीस नंबर प्रश्न है, कह रहे हैं कि एड्स का कारण ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस यानी कि एच I V है। सामान्यतः एच I we संक्रमण पर पारगमन किसके माध्यम से होता है? तो यह जो होता है संदूषित रक्त एवं रक्त उत्पादों में शरीर में पहुंचने से होता है आपको एच I we. अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का है कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। देखिए यहाँ पर एक तरफ रोग है और एक तरफ जो रोग वाहक है। तो हैजा जो है घरेलू मक्खी, मलेरिया मादा एनोफ, यहाँ पर जो मादा एंडिस मच्छर और डेंगू जो है मादा एनोफिलीज है। कौन सा इसमें कथन सही है और सुमेलित है? तो इसमें सुमेलित जो कथन है केवल एक है कि जो हैजा होता है ये घरेलू मक्खी से होता है। अगला यहाँ से बत्तीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू वायरस जिसे एवियन फ्लू वायरस भी कहा जाता है? तो इसमें हम लोग का राइट आंसर होगा एच फाइव और एन वन जो है इसको एवियन फ्लू वायरस भी कहा जाता है। ऑप्शन हम लोग का इसमें ए सही होगा। और नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का तैंतीस नंबर है।
प्रश्न के निम्नलिखित बीमारियों में से कौन सी वेक्टर जनजाति बीमारी है? देखिए यहाँ पर वेक्टर जनजाति बीमारी पूछा गया कि कौन सा है। यहाँ पर निंद्रा रोग है, मलेरिया है, लसिका फाइलेरिया है और रिफ्ट वैली ज्वर है, पीत ज्वर है और जीका है। कौन सा होगा? इसमें हम लोग का राइट आंसर जो है ये सभी होगा। इसमें से हम लोग का जो छः बीमारी है ये वेक्टर जनित बीमारियाँ है। ठीक, ऑप्शन आप लोग जो है यहाँ से डी कर लीजिएगा। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का चौंतीस नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न कह रहा है कि ई कोलाई जीवाणु मुख्य रूप से किसमें पाया जाता है? तो यह मुख्य रूप से जो है मानव आंत में पाया जाता है ई कोलाई जीवाणु। अगला यहाँ से प्रश्न पैंतीस नंबर है। यह प्रश्न कह रहा है कि लिम्फेटिक फाइलेरियासिस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर जो है विचार करना है। पहला है कि यह लिम्फेटिक जो फाइलेरियासिस रोग है यह मच्छर के काटने से फैल सकता है। और दूसरा है कि इसे विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोगों के रूप में जो है वर्गीकृत किया गया है। तो इसमें कौन सा हम लोग का कथन सही होगा? देखिए इसमें से आपका दोनों ही कथन सही है। अगला यहाँ से छत्तीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसके कारण काला आजार नामक बीमारी होती है? काला आजार नामक जो बीमारी होती है प्रोटोजोआ परजीवी के कारण होती है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि रोटावैक, रोटावैक टीके के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। यह रोग यहाँ पर यह रोटा वायरस के कारण बाल्यावस्था में होने वाले डायरिया से सुरक्षा प्रदान करेगा प्रदान करेगा। और दूसरा है कि यह भारत का पूर्णतः स्वदेश विकसित पहला टीका है जिसे विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा प्री क्वालिफाइड घोषित किया गया है। तो कौन सा इसमें कथन सही होगा? इसमें भी आपका दोनों कथन सही है, दोनों स्टेटमेंट सही है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि इंडोनेला सेंकेसिस, इंडोनेला सेंकेसिस से क्या है? तो यह जीवाणु जो पीईटी प्लास्टिक को पचाने में सक्षम है उसको यहाँ पर इंडोनेला सेंकेस क्या है? तो ये जीवाणु है जो कि पीईटी प्लास्टिक को पचाने में सक्षम हो। चलिए यहाँ से हम लोग का ये यहाँ पर पीईटी प्लास्टिक है तो ये आपको पॉलीथिलीन टेरीफथालेट है यहाँ पर, ठीक। चलिए अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का उनचालीस नंबर है। यह प्रश्न है कि प्रतिरक्षा तंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला जो कथन है, एचआईवी संक्रमण में वायरस प्रतिरक्षा तंत्र पर जो आक्रमण करते हैं। दूसरा है कि गंभीर संक्रमण रोग प्रतिरक्षा तंत्र की असफलता को दर्शाते हैं। और टीकाकरण का सामान्य नियम यह है कि शरीर में विशिष्ट संक्रमण प्रविष्ट करार प्रतिरक्षा तंत्र को जो है मूर्ख बनाया जा सकता है। कौन सा इसमें हम लोग का स्टेटमेंट सही होगा? इसमें कौन सा स्टेटमेंट जो है सही होगा पूछा गया है। तो इसमें हम लोग का आपका तीनों जो है स्टेटमेंट सही होगा, ऑप्शन सी सत्य होगा। अगला यहाँ से चालीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वायरस जो है मानव शरीर में प्रवेश करते हैं और अपनी जीवन प्रति यहाँ पर अपनी जीवन प्रक्रिया के लिए हमारी मशीनरी मशीनरी का जो है उपयोग करते हैं। एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीका की खोज की थी। कौन सा स्टेटमेंट सही है? दोनों सही है। अगला प्रश्न है कि सूची वन को सूची टू के साथ जो है सम्मिलित करना है। तो यहाँ से हम लोग का यहाँ से जो प्लेग दिया गया है, ठीक, तो ये जो प्लेग होता है ये आपको जीवाणु से होता है, एड्स जो होता है ये विषाणु से होता है, और जो गंजापन है ये कवक के कारण होता है, और जो मलेरिया है ये प्रोटोजोआ के कारण होती है, ठीक। इसका मिलान देख लीजिए और कूट भाषा में आपको देना है, तो कूट भाषा में आप लोग ऑप्शन जो है डी को दे दीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर गोनोरिया है, सिफिलिस है, मस्सा है और एच आई वी है। उपयुक्त में से कौन से रोग जो जीवाणु जनित रोग है, सॉरी विषाणु जनित है, यहाँ पर विषाणु जनित जो पूछा गया कि रोग है, तो देखिए यहाँ पर ये जो मासा है और एच आई वी ये दोनों जो है आपका विषाणु जनित रोग है। बाकी जो यहाँ पर ऑप्शन ए और दो है ये नहीं होगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का ये तैंतालीस नंबर प्रश्न है। प्रश्न कह रहा है कि सूची वन को टू के साथ जो है सम्मिलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर को आपको चुनना है, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग का ये हैजा है, हैजा जो होता है वो ये विब्रियो कैलोरी कैलेरी से होता है, और ये प्लेग है तो ये प्लेग जो होता है आपको पास्चुरेला पेप्ट, यहाँ पर जो पास्चुरेला पेस्टस से, और तापेदिक, तो ये तापेदिक हो जाएगा आपको माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से, और ये टाइफाइड जो होगा ये सल्मोनेला टाइफी से, ठीक। इसका मिलान आप लोग देख लीजिए और कोट भाषा में आपको देना है, तो ऑप्शन ए को दे दीजिएगा। अगला यहाँ से प्रश्न है कि मादा क्यू, यहाँ पर जो मादा क्यूलेक्स मच्छर निम्नलिखित में से किस रोग की वाहक है, तो ये वाहक होता है फाइलेरिया का। एथलीट फुट नामक बीमारी किससे उत्पन्न होती है, तो एथलीट फुट नामक जो बीमारी है यह उत्पन्न होती है कवक से। अगला पॉइंट यहाँ से छियालीस नंबर है कि निम्नलिखित युग्मों में कौन सा ऐसे सम्मिलित है। एक तरफ नेत्र है और एक तरफ जो है व्याख्या दिया गया है, तो ये मायोपिया है, ठीक। ये जो मायोपिया है ये आपको निकट दृष्टि दोष, और प्रोएस्बायोपिया है तो ये दृष्टि के निकट बिंदु का जो है धुंधला पड़ना, और हाइपरमेट्रोपिया ये दूरदृष्टि दोष। कौन सा इसमें से हम लोग का कथन सही है, तो इसमें हम लोग का जो तीनों कथन सही है, ठीक है। यहाँ पर तीनों स्टेटमेंट जो है ये आपका सही होगा।
चलिए अगला प्रश्न है कि ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसमें असाधारण वृद्धि होती है। तो जिसमें असाधारण वृद्धि होती है, किसमें यह वृद्धि होती है? श्वेत रक्त कोशिकाओं की संख्या में असाधारण वृद्धि होती है। ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है। चलिए अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि खसरा रुबेला के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। खसरा और रुबेला दोनों ही जीवाणु के कारण होते हैं। रुबेला विशेष चिंता का जो विषय है क्योंकि यह गंभीर जन्मजात दोष पैदा कर सकता है। तीसरा है कि खसरे से निमोनिया, दस्त और इन यहाँ पर इंसेफेलाइटिस जैसी द्वितीयक स्वास्थ्य समस्याएं उत्पन्न होती है। और यहाँ से हम लोग का देखना है कि कौन सा इसमें से सही है। तो हालांकि इसमें से हम लोग का जो है तीनों ही कथन सही है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि सेरेब्रल पाल्सी एक मस्तिष्क संबंधी विकार है जो सामान्यतः पाया जाता है किसमें? तो यह सामान्यतः छोटे बच्चों में पाया जाता है। ठीक, यहाँ पर सेरेब्रल पाल्सी एक मस्तिष्क संबंधी विकार है जो कि ये छोटे बच्चों में पाया जाता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि बीएमडी परीक्षण किसकी पहचान करने के लिए किया जाता है? तो यह किया जाता है ऑस्टियोपोरोसिस की जो है पहचान के लिए ये बीएमडी परीक्षण किया जाता है। अगला प्रश्न है कि काली खांसी के बचाव के लिए शिशुओं को कौन सा टीका लगाया जाता है? तो शिशुओं को जो है यह डी डीपीटी का जो टीका लगाया जाता है। अगला प्रश्न बावन नंबर है कि डेंगू बुखार, पित्त ज्वर ये किस रोगवाहक द्वारा फैलता है? तो यह फैलता है एडिज एडिज यहाँ पर जो है एडिज एजिप्टी मच्छर के द्वारा। ऑप्शन सी याद रखिएगा, एडिज जो है एजिप्टी मच्छर के द्वारा ये आपको डेंगू बुखार फैलता है। काला आजार का जो संचरण किससे होता है? तो इसका संचरण जो है सिकता मक्खी के कारण होता है। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का है कि कुष्ठ रोग को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो कुष्ठ रोग को जो है हैंसेन रोग के नाम से भी जाना जाता है। हैंसेन रोग के नाम से भी जो है कुष्ठ रोग को जाना जाता है। और अगला जो हम लोग का ये प्रश्न शुरू हुआ ये अध्याय आठ से, जिसमें हम लोग का कंकाल तंत्र से हम लोग का जो है प्रश्न शुरू होता है। पहला जो प्रश्न है कि लाल रक्त कोशिकाओं यानी कि आरबीसी का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? तो यह होता है अस्थि मज्जा में। दूसरा प्रश्न है कि अस्थि एवं दंत निर्माण हेतु निम्नलिखित में से किन की आवश्यकता होती है? तो इसमें जो है कैल्शियम और फास्फोरस की आवश्यकता होती है। एक वयस्क मनुष्य के शरीर में अस्थियों की संख्या होती है कितना? तो यह दो सौ छः होती है। ऑप्शन हम लोग का बी सही होगा, दो सौ छः होती है।
अगला प्रश्न यहाँ से चौथे नंबर प्रश्न के नवजात शिशु में लगभग कितनी अस्थियाँ होती है? तो नवजात शिशुओं में अस्थियों की संख्या जो तीन सौ होती है। निम्नलिखित में से कौन सा अस्थि संधि का एक प्रकार नहीं है? तो अस्थि संधि का एक प्रकार इसमें से नहीं है, ये मैक्रो जो है ये अस्थि संधि का एक प्रकार नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न छठा नंबर है कि मानव शरीर में दो हड्डियाँ आपस में कैसे जुड़ी रहती है? तो यह दो जो हड्डियाँ है अस्थि बंद यानी कि जो है लिगामेंट से जुड़ी रहती है। शल्य क्रिया में ऑर्थो, यहाँ पर जो ऑर्थो, यहाँ पर शल्य क्रिया में ऑर्थोप्लास्टी क्या होता है? तो इसमें जो आर्थोप्लास्टी होता है यह कूल्हे के जोड़ का जो है प्रतिस्थापन होता है। ठीक, शल्य क्रिया में आर्थ्रोप्लास्टी जो होता है ये क्या होता है? तो कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन होता है। अगला है कि पेशियों को अस्थि से जोड़ने वाली संरचना कौन सी है? पेशियों को अस्थि से जोड़ने वाली संरचना कौन सी है? तो वो कंडरा है। चलिए अगला पॉइंट यहाँ से नौ नंबर प्रश्न है। प्रश्न के अस्थियों में किस लवण की जो है उपस्थिति सर्वाधिक होती है? तो इसमें जो है कैल्शियम फॉस्फेट की जो मात्रा होती है वो सर्वाधिक होती है। कलाई की हड्डियों को किस नाम से जाना जाता है? तो जो कलाई की हड्डियाँ है उसे मेटाकार्पल्स के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि है यहाँ पर हैवर्सियन नालिकाएं और तंत्र ये कहाँ पाए जाते हैं? तो यह पाए जाते हैं स्तनियों के अस्थियों में। स्तनियों के अस्थियों में जो है ये हैवर्सियन नालिकाएं और तंत्र पाए जाते हैं। कठोर व्यायाम के समय पेशियों में क्या बनता है? तो कठोर व्यायाम के समय जो पेशियों में पायरुविक अम्ल और लैक्टिक अम्ल, यहाँ पर देख लीजिए पायरुविक अम्ल और लैक्टिक अम्ल जो है निर्माण होता है। तेरह नंबर प्रश्न है कि हमारे शरीर के भार का अधिकतम भाग किसके कारण होता है? यहाँ पर जो हमारे शरीर का भार जो है ये अधिकतम भाग किसके कारण होता है पूछा गया है। तो ये होता है जल के कारण। वक्षीय पिंजर का निर्माण किन अंगों से होता है? तो इसका जो निर्माण है उरो पर उरोस्थि कोशिकाएं एवं परसलिया के द्वारा होती है। अगला प्रश्न यहाँ से पंद्रह नंबर है कि मानव शरीर की सबसे छोटी तथा सबसे बड़ी अस्थि क्रम से, देखिए यहाँ पर सबसे छोटी और सबसे बड़ी, तो सबसे छोटी यहाँ पर स्टेपिज और सबसे बड़ी फीमर है। स्नायु एवं कंडरा का निर्माण किस प्रकार के ऊतकों से होता है? तो इसका निर्माण जो है तंतुमय ऊतकों से होता है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से सत्रह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा पौष्टिक तत्व अस्थि एवं दांतों के निर्माण एवं मजबूती के लिए जो है आवश्यक नहीं है? पूछा गया कि कौन सा पौष्टिक तत्व, तो इसमें हम लोग का राइट आंसर होगा ये आयोडीन जो है इसमें उपस्थित नहीं होता है। ठीक, यहाँ पर पूछेगा कि कौन सा आवश्यक नहीं है, तो आयोडीन आवश्यक नहीं है, बाकी जो कैल्शियम है, फ्लोरीन है और फास्फोरस है ये सभी आवश्यक है। मानव शरीर में सबसे मजबूत पेशियाँ मांसपेशियाँ कहाँ होती है? तो ये मांसपेशियाँ जो है जबड़े में होती है।
अगला प्रश्न है कि सूची वन को सूची टू से सम्मिलित करना है। यहाँ पर जो है मानव खोपड़ी है, तो मानव खोपड़ी में जो हड्डियों की संख्या होती है वो उनतीस होती है। मेरुदंड की संख्या कितनी होती है? तो मेरुदंड की जो संख्या होती है वो तैंतीस होती है। और पसलियाँ, तो पसलियों की जो संख्या होती है ये चौबीस होती है। और उरोस्थि, यहाँ पर उरोस्थि की जो संख्या होती है एक अस्थि होती है, ठीक। चलिए तो यहाँ से इसका मिलान हो गया और आपको जो है कूट भाषा में देना है, तो कूट भाषा में ऑप्शन आप लोग जो है सी को दे दीजिएगा। अगला यहाँ से बीस नंबर प्रश्न है कि अस्थि संधियों के विषय में असत्य कथन की पहचान कीजिए। यहाँ पर तीन कथन है, तीन स्टेटमेंट है, चार स्टेटमेंट, इसमें से आपको असत्य कथन को देखना है। तो इसमें असत्य है कि मनुष्य के घुटनों की अस्थि संधि अघूर्ण संधि का उदाहरण है, ये गलत है। बाकी जो तीन स्टेटमेंट है वो सही है। अगला पॉइंट इक्कीस नंबर है करें कि फॉल्स रिब्स तथा फ्लोटिंग रिब्स किस अंग में पाई जाती है? तो ये सभी जो है वक्षीय पिंजर में पाई जाती है। मनुष्य में कितने दंत दो बार निकलते हैं? तो दो बार दंत निकलते हैं, उसकी संख्या जो है बीस होती है, ठीक। बीस जो दंत होते हैं वो दो बार पुनर्निर्मित होते हैं। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का तेईस नंबर है। प्रश्न के निम्नलिखित में से किस जंतु में सर्वाधिक पसलियाँ होती है? सर्वाधिक पसलियाँ किस जंतु में होती है? तो यह सांप में होता है। अगला यहाँ से सूची वन को सूची टू से सम्मिलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का जो है सही प्रयोग आपको करना है। देखिए यहाँ पर एक तरफ सूची वन है और एक तरफ जो है सूची टू है, तो इसका हम लोग जो मिलान करेंगे तो यहाँ पर उरोस्थि है, ये उरोस्थि आपको स्टर्न, यहाँ पर जो स्टर्नम से हो जाएगा। और यहाँ पर जत्रुक है, तो ये जत्रुक जो होगा आपको क्लेविकल से, क्लेविकल। और यहाँ पर जान जानु फलक, ये जो जानु फलक है ये आपको पैटेला से, और यह स्कंद जो फलक है ये आपको स्कैपुला से। देख लीजिए इसका मिलान हो गया और कूट भाषा में इसको देना है, तो कूट भाषा में ऑप्शन हम लोग का जो यहाँ से डी सही होगा। अगला यहाँ से पच्चीस नंबर प्रश्न है कि मानव कंकाल से संबंधित रोग एवं उनके लक्षणों का सही सुमेल कौन सा नहीं है। जैसे कि गठिया है, ये जोड़ों में सृजन आना, जोड़ों में जो सूजन आना, यहाँ पर सृजन है, सूजन आना, और सूखा रोग ये आपको कैल्शियम और फास्फोरस की कमी से बच्चों में कमजोरी आना, और ऑस्टियोपोरोसिस ये आपको अस्थियों को कमज़ोर होकर भंगुर हो जाना, और टीटेनी ये जो उपास्थि के फटने के कारण यहाँ पर जो कारण चलने में जो दर्द होना, तो कौन सा जो है सही सुमेल नहीं है। देखिए इसमें से सही सुमेल नहीं है कि ये टीटेनी जो है आपका उपास्थि के फटने के कारण चलने में जो दर्द होना ये गलत है। बाकी जो तीन स्टेटमेंट दिया गया है वो सही है। अगला पॉइंट है छब्बीस नंबर है कि मानव शरीर के मानव, यहाँ पर जो मानव शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो पसलियों के जो जोड़ा होती है वो बारह होती है। अगला पॉइंट है कि मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियाँ होती है? तो उनतीस होती है। चलिए अगला यहाँ से जो हम लोग का प्रश्न है ये अध्याय नौ से प्रश्न शुरू होता है, जिसमें हम लोग का जो श्वसन तंत्र स्टार्ट हुआ। पहला प्रश्न है कि श्वसन, यहाँ पर जो श्वसन के संबंध में सत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला है कि यह एक जैव रासायनिक प्रक्रिया है। दूसरा है कि इसमें भोजन का ऑक्सीकरण होता है। तीसरा है कि एटीपी के रूप में ऊर्जा मुक्त होती है। और चौथा है कि उपयुक्त सभी कथन जो है सत्य है। तो इसमें हम लोग का उपयुक्त में से जो तीनों स्टेटमेंट है ये तीनों सही है, ठीक। चलिए अगला पॉइंट दूसरे नंबर है कि मानव शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन किसके माध्यम से किया जाता है? तो ये आपको हीमोग्लोबिन और रुधिर प्लाज्मा के जो है माध्यम से किया जाता है। ऑप्शन सी सही होगा कि ए तथा बी दोनों सही है। अगला यहाँ से तीसरा प्रश्न हम लोग का है कि श्वासोश्वास तथा श्वसन के विषय में सत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला है कि जो श्वासोश्वास कोशिकाओं के बाहर जबकि श्वसन कोशिकाओं के भीतर होता है, और श्वासोश्वास जो है ये इसकी प्रक्रिया में क्रिया में जो है ऊर्जा उत्पन्न नहीं होती है, जबकि श्वसन में जो है ऊर्जा उत्पन्न होती है। और श्वासोश्वास श्वास में जो है एक भौतिक क्रिया है, जबकि जो श्वसन है यह एक जैव रासायनिक क्रिया है। तो इसमें हम लोग का सत्य कथन देखना है कौन सा, या फिर उपयुक्त में से सभी कथन जो सत्य है। तो देखिए इसमें से जो सभी कथन है उपयुक्त में से सभी कथन स्टेटमेंट जो है वो सही है। अगला प्रश्न है कि मानव शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन किस माध्यम से होता है? तो ये आपको हीमोग्लोबिन के माध्यम से, प्लाज्मा में घोलकर और बाइकार्बोनेट्स के रूप में, यहाँ पर उन सभी के माध्यम से जो है शरीर में जो है कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन होता है। अगला पॉइंट यहाँ से पाँच नंबर है, करें कि ऑक्सी श्वसन की क्रिया कोशिका के किस भाग में संपन्न होती है? तो ये आपको कोशिका द्रव्य एवं माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से का छठा प्रश्न है, कह रहे कि फेफड़ों की सुरक्षा है तो इन इनके जो है ऊपर कौन सी झिल्ली का जो आवरण बना होता है? तो इनके ऊपर जो है प्लूरा झिल्ली का जो है आवरण बना होता है। भोजन निगलते समय श्वसन मार्ग किस अंग द्वारा जो है बंद हो जाता है? तो यह बंद हो जाता है एपिग्लॉटिक्स के द्वारा। किसके द्वारा? एपिग्लॉटिक्स के द्वारा जो है ये बंद हो जाता है श्वसन मार्ग। अगला प्रश्न है कि किसके ऑक्सीकरण के द्वारा उत्पन्न ऊर्जा को जो है श्वसन कहा जाता है? तो यह कहा जाता है ग्लूकोज के द्वारा उत्पन्न ऊर्जा को जो है श्वसन कहा जाता है।
अगला यहाँ पर किसके ऑक्सीकरण के द्वारा, तो ये ग्लूकोज के ऑक्सीकरण के द्वारा जो उत्पन्न ऊर्जा होती है उसको श्वसन कहते हैं। नौ नंबर प्रश्न के वायुमंडलीय ऑक्सीजन को फेफड़ों में ग्रहण करना और शरीर के विभिन्न भागों से आई हुई कार्बन डाइऑक्साइड गैस को जो है वायुमंडल में मुक्त करने की प्रक्रिया, यहाँ पर मुक्त करने की क्रिया को क्या कहा जाता है? तो इस क्रिया को जो है श्वासोश्वास कहते हैं, ठीक। अगला यहाँ से दस नंबर प्रश्न हम लोग का है कि क्रेब्स चक्र की क्रिया किसके अंदर संपन्न होती है? तो ये आपको माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो है क्रेब्स साइकिल की जो है क्रिया संपन्न होती है। फेफड़ों में कितने लीटर गैस धारण करने की जो है अधिकतम क्षमता होती है? तो ये पाँच लीटर जो है गैस धारण करने की क्षमता होती है। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का कि कोशिकीय श्वसन कोशिकाओं के अंदर कितने चक्रों में पूरा होता है? तो ये पूरा होता है लगभग दो चक्रों में। अगला यहाँ से तेरह नंबर प्रश्न है कि गहरी सांस लेने पर एक वयस्क मानव द्वारा कितने लीटर जो है वायु ग्रहण किया जाती है? तो एक वयस्क द्वारा जो है साढ़े तीन लीटर, यहाँ पर तीन दशमलव पाँच लीटर जो है वायु ग्रहण की जाती है। श्वसन क्रिया किस प्रकार की क्रिया है? तो ये जो है आपको ऑक्सीकरण क्रिया है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा अनॉक्सी श्वसन तथा ऑक्सी श्वसन का अंतर नहीं है? अनॉक्सी श्वसन और ऑक्सी श्वसन का पूछा गया कि कौन सा अंतर नहीं है, तो अनॉक्सी श्वसन जंतुओं एवं पादपों में, जबकि ऑक्सी जो श्वसन है ये ईस्ट एवं परजीवियों में होता है। ये आपका जो है अंतर नहीं है। चलिए अगला पॉइंट यहाँ से सोलह नंबर है कि नवजात शिशुओं में श्वसन की दर कितनी होती है? तो उसमें जो श्वसन की दर जो तीस से साठ बार जो प्रति मिनट होती है। निम्नलिखित में से कौन सा जैव रूपांतरण मानव शरीर को अधिकतम ऊर्जा प्रदान करता है? तो मानव शरीर को अधिकतम ऊर्जा जो है एटीपी और एडीपी जो है प्राप्त करता, प्रदान करता है। चलिए अगला पॉइंट यहाँ से प्रश्न है कि श्वासोश्वास की क्रिया में किस घटक की मात्रा अपरिवर्तित रहती है? तो इसमें जो है नाइट्रोजन की मात्रा अपरिवर्तित रहती है। कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ निम्नलिखित में से किसे प्रभावित करती है? तो यह प्रभावित किसे करती है? यह प्रभावित करती है रक्त की ऑक्सीजन परिवहन क्षमता को यह प्रभावित करती है। नेक्स्ट प्रश्न आपसे बीस नंबर प्रश्न है कि रक्त एवं ऊतक द्वार, यहाँ पर जो रक्त एवं ऊतक द्रव्य के मध्य होने वाले गैसीय विनिमय क्या कहलाता है? तो यह गैसीय विनिमय जो है अंतःश्वसन कहलाता है। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया कोशिकीय श्वसन के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है? कौन सी? तो ये जो आपका निश्वसन है ये कोशिकीय श्वसन के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है।
अगला यहाँ से बाईस नंबर प्रश्न है कि किण्वन के दौरान ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया के कुल, यहाँ पर ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया से कुल कितने एटीपी अणु प्राप्त होते हैं? तो इसमें जो है टू एटीपी एटीपी एस अणु जो है वो प्राप्त होते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में कौन सा जो कथन सत्य है? देखिए यहाँ से दो स्टेटमेंट दिया गया है कि भ्रूण आवरण में तरल पदार्थ होता है और अल्ट्रासाउंड स्कैन से भ्रूण के लिंग का जो पता लगाया जा सकता है। कौन सा जो है सही आपको जो है कूट भाषा में चयन करना है, तो इसमें दोनों जो है सही है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न चौबीस नंबर है। यह प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा शारीरिक अंग श्वसन क्रिया में भाग नहीं लेता है? तो श्वसन क्रिया में जो ये आपका बोमन संपुट है ये कोई भाग नहीं लेता है। किसी स्वच्छ वयस्क व्यक्ति की जो है विश्रामावस्था में औसत श्वसन दर होती है, तो विश्रामावस्था में जो श्वसन दर होती है वो पंद्रह से अठारह प्रति मिनट होती है। चलिए यहाँ से हम लोग का जो है मानव श्वसन तंत्र के मुख्य अंग दिया गया है। नाक है, नासा, यहाँ पे जो है नासा गुहा है, श्वास नली है, फेफड़ा है, ग्रासनी है और यहाँ पर स्व स्वर यंत्र है और श्वास नलिकाएं हैं और डायफ्राम है। ये सभी जो है मानव श्वसन तंत्र के जो मुख्य अंग है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का अध्याय दस से शुरू होता है, जो कि हम लोग का पाचन तंत्र से प्रश्न शुरू होता है। पहला प्रश्न है कि भोजन नली की दीवारों के संकुचन और प्रसारण की डॉट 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 गति को क्या कहा जाता है? तो इस गति को जो है क्रमाकुचन कहते हैं। दूसरा प्रश्न है कि एंजाइम क्या है? तो एंजाइम जो है एक जैव उत्प्रेरक है। क्या है? जैव उत्प्रेरक है। अगला पॉइंट यहाँ से तीसरे नंबर है कि मानव तंत्र में निम्नलिखित में कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? पाचक एंजाइम जो यहाँ पर गैस्ट्रिन है ये पाचक एंजाइम नहीं है, बाकी जो तीन है ये पाचक एंजाइम है। लार किसके पाचन में मदद करती है? तो यह मदद करती है स्टार्च के पाचन में। अगला प्रश्न है कि श्वसन के किस भाग से पित्त रस का जो है उत्पादन होता है? तो पित्त रस का उत्पादन जो है यकृत से होता है। वसा का पाचन करने वाला एंजाइम लाइपेज निम्नलिखित में से किसके द्वारा जो है स्रावित होता है? लाइपेज पूछा गया कि किसके द्वारा स्रावित होता है, तो ये यकृत के द्वारा स्रावित होता है। अगला यहाँ से सातवां प्रश्न है कि लाइपेज द्वारा वसा के जलीय अपघटन के द्वारा प्राप्त होता है, प्राप्त है क्या? तो इससे जो प्राप्त होता है वो वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल प्राप्त होता है। वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स क्या है? ये जो वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स है पूछा गया कि क्या है, तो यह जो है अवशोषी, सॉरी अवशेषी अंग है। क्या है? अवशेषी अंग है। अगला यहाँ से हम लोग का नौ नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा कार्बोहाइड्रेट के पाचन का जो है प्रमुख अंतिम उत्पाद होता है? तो अंतिम उत्पाद ग्लूकोज होता है।
अगला है कि मानव शरीर में क्षुद्रांत्र के तीन संरचनात्मक भागों की लंबाई का कौन सा जो है सही हास्यवान क्रम है? कौन सा? तो वह यहाँ पर देखिए शोषांत्र, यहाँ पर इसको ऊपर कर लेते हैं, शोषांत्र है, मध्यांत्र है और ग्रहणी है। ये जो है तीन संरचनात्मक भागों की यहाँ पर लंबाई लंबाई का जो कौन सा सही क्रम है, तो ये आपको लंबाई के हिसाब से दिया गया है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन तंत्र की भित्तियों से तेज गति से अवशोषित होगा? कौन जो है अवशोषित होगा? तो इससे अवशोषित होगा मंदिरा के रूप में लिया गया अपरिकृत अल्कोहल। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन तंत्र की भित्तियों से तेज गति से जो है अवशोषित होगा? तो मंदिरा के रूप में जो लिया गया अपरिकृत अल्कोहल जो यह अवशोषित होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि जीवित प्राणियों के शरीर में होने वाली निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रक्रिया पाचक प्रक्रिया है? पाचक प्रक्रिया है कौन सी? तो ग्लूकोज का CO2 और H2O में विघटन है। अगला प्रश्न है हम लोग का कि दांत मुख्य रूप से किस पदार्थ से बना होता है? तो दंत जो होता है ये डेंटाइन से बना होता है। पित्त रस में कौन सा जो है पित्त वर्णक उपस्थित होता है? तो इसमें उपस्थित होता है बिलीरुबिन एवं बिलवर्डिन, यहाँ पर दोनों जो है उपस्थित होता है ये पित्त वर्णक में, ठीक, यहाँ पर पित्त रस में यह उपस्थित होता है। अगला पंद्रह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा पाचक हार्मोन छोटी आंत से जो स्रावित होता है? देखिए छोटी आंत से स्रावित होता है सेक्रेटिन। कौन? सेक्रेटिन जो होता है ये छोटी आंत से स्रावित होता है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का सोलह नंबर प्रश्न है कि पाचन एवं पाचन तंत्र से संबंधित असत्य कथन है कौन सा? तो इसमें असत्य कथन है कि ग्रहण किया गया भोजन ग्लूकोज, वसीय अम्ल तथा अमीनो अम्ल के जटिल मिश्रण के रूप में होता है। यह कथन असत्य है, बाकी जो तीन कथन है वो सही है। अगला प्रश्न है सत्रह नंबर है, कह रहे हैं कि पाचक एंजाइमों एवं उससे संबंधित अंगों का जो है गलत समूह कौन सा है? इसमें गलत समूह कौन सा पूछा गया है। तो देखिए यहाँ पर टाइलिन जो होगा ये लार ग्रंथि या पेप्सिन अमाशय और माल्टेज ये बड़ी आंत और यहाँ पर ट्रिप, यहाँ पर जो ट्रिप्सिनोजेन ये आपको पित्ताशय से ये गलत होगा। तीन जो यहाँ पर है ये तीन सही है और ये चौथा जो है ये गलत है। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो सबसे बड़ी ग्रंथि जो है वह यकृत है। पित्त रस का संचयन किस अंग में होता है? तो इसका जो संचय है या पित्ताशय में होता है।
अगला यहाँ से बीस नंबर प्रश्न है कि लैंगरहैंस की दीपिकाएं किस अंग में उपस्थित होती है? तो यह उपस्थित किस अंग में होती है पूछा गया, यह होता है अग्नाशय में। अगला है कि छोटी आंत में स्रावित होने वाले पाचक हार्मोन जैसे कि सीक्रे, यहाँ पर जो है सिक्रेटिन है, कोलीसिस्टोकाइनिन है, गैस्ट्रिन है, मेटिलिन है और एंटारोगॉस्ट्रोन है। ये सभी जो होती है ये छोटी आंत से स्रावित होने वाले पाचक हार्मोन है। और यहाँ से हम लोग का है कि पाचन तंत्र से संबंधित कुछ रोग है जैसे कि पीलिया है, उल्टी है, दस्त है, कब्ज है, अपच है, मधुमेह है, हाइपोग्लाइसीमिया है, बवासीर है, यकृत सिरोसिस, पेचिस है, गलसुआ, हैजा इत्यादि। ये सभी जो है पाचन तंत्र से संबंधित रोग हैं। अगला यहाँ से इक्कीस नंबर प्रश्न है कि अल्कोहल के निराविसन के लिए कौन सा अंग उत्तरदायी है? तो इसके लिए जो उत्तरदायी अंग है वही यकृत है। अगला यहाँ से बाईस नंबर प्रश्न है कि दंत वल्क किस पदार्थ का बना होता है? तो ये दंत वल्क जो होता है यह बना होता है हाई हाइड्रो यहाँ पर जो हाइड्रोक्सी पेटाइट के यहाँ पर जो हाइड्रोक्सी पेटाइट के जो है बना होता है ये दंत वल्क जो होता है। निम्नलिखित में से जानवरों का वह कौन सा समूह है जिनमें दांत नहीं पाए जाते हैं? दांत नहीं पाए जाते हैं तो यहाँ पर देखिए मोर हो गया, शुतुरमुर्ग हो गया, कछुआ हो गया, इन सभी के जो दांत नहीं पाए जाते हैं। अगला पॉइंट हम लोग का चौबीस नंबर प्रश्न है कि आमाशय के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन जो है सही नहीं है? तो इसमें आपका आमाशय जो है ये जठर रस में लाइपेज और एमाइलेज स्रावित करता है, ये गलत है। बाकी जो है आमाशय अस्थायी भंडारा का जो है कार्य करता है और आमाशय जठर रस के साथ भोजन को जो है मिश्रित करता है। आमाशय के निपटान की दर भोजन के प्रकार पर जो है निर्भर करता है, ये सभी सही है। अगला पच्चीस नंबर प्रश्न के सजीव प्राणियों में निम्न में से कौन सी जो है पाचन क्रियाएं पाई जाती है? तो इसमें पाई जाती है प्रोटीन का जो एमिनो अम्ल में अपघटन जो ये प्रक्रियाएं पाई जाती है। अगला प्रश्न हम लोग का छब्बीस नंबर है। यह प्रश्न है कि कथन यहाँ पर ए में कहा गया है कि मानव शरीर में यकृत वसा को पचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है निभाता है और आर इसका व्याख्या दिया गया है कि यकृत के पास दो वसा पाचक एंजाइम होते हैं। कौन सा इसमें हम लोग का सही होगा? देखिए यहाँ पर ए सही है लेकिन आर जो है इसमें गलत है। ए सही है यहाँ पर जो है और आर का जो है ये वाला गलत है कि दो वसा पाचक एंजाइम होते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपसे सत्ताईस नंबर है कि मानव शरीर का कौन सा अंग भोजन के अपमिश्रक अफ्लाटॉक्सिन के प्रयोग से प्रभावित होता है? तो इससे प्रभावित होता है यकृत। ऑप्शन डी सही होगा। इससे कौन सा कौन सा जो प्रभावित होता है? तो यकृत प्रभावित होता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का अध्याय ग्यारह से प्रश्न शुरू होता है, जिसमें हम लोग का उत्सर्जन तंत्र से प्रश्न स्टार्ट हुआ। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा अंग मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र का भाग नहीं है? तो इसमें जो गर्भाशय होता है ये जो उत्सर्जन तंत्र का भाग नहीं है। बाकी जो मूत्रमार्ग है, मूत्रवाहिनी है और गुर्दे है, ये सभी उत्सर्जन तंत्र का भाग है। अगला दूसरा प्रश्न है कि निम्न में कौन सा कथन सही है? चारों में से कौन सा कथन सही है? तो शरीर में संपूर्ण रक्त किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है, ये बिल्कुल सही है। ऑप्शन सी हम लोग का सही होगा और बाकी जो तीन है वो गलत है। अगला प्रश्न है कि मनुष्य के शरीर में रक्त के शुद्धिकरण के प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो उस प्रक्रिया को डायलिसिस कहा जाता है। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का चौथे नंबर है कि निम्न को जो है सुमिलित करना है, एक तरफ जंतु है और उसके उत्सर्जी अंग है। तो यहाँ से हम लोग का अमीबा है, अमीबा का उत्सर्जी अंग जो होता है वो त्वचा होता है, त्वचा सतह हुआ रिक्तिका होता है। केचुआ का जो है यह उत्सर्जी अंग कौन सा होता है? केंचुआ का उत्सर्जी अंग उत, यहाँ पर जो उत उत्सर्जिकाएं होती है। और झींगा मछली का जो उत्सर्जी अंग होता है वह आपका हरित ग्रंथियाँ होती है। और आर्थ्रोपोडा का जो है मैल, यहाँ पर जो आर्थ्रोपोडा का मैलपीघी नलिकाएं होती है, ठीक। इसका मिलान देख लीजिए और आपको कूट भाषा में देना है, तो कूट भाषा में ऑप्शन आप लोग जो है सी को दे दीजिएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का पांचवें नंबर प्रश्न है। प्रश्न के अंग तथा उनसे उत्सर्जित अपशिष्ट पदार्थों का गलत समूह है कौन सा? यहाँ से पहला है कि वृक्क यूरिया एवं जल का उत्सर्जन, फेफड़ा जो होता है ये कार्बन डाइऑक्साइड व जल वाष्प का जो है उत्सर्जन, और यकृत जो होता है वो सीबम व अमीनो अम्ल का उत्सर्जन, और चौथा है श्वेत ग्रंथि, श्वेत ग्रंथियाँ, तो ये लवण एवं लैक्टिक, यहाँ पर जो लैक्टिक जो अम्ल का उत्सर्जन। तो कौन सा गलत है? देखिए इसमें से गलत है कि यकृत जो होता है ये सीबम व अमीनो अम्ल का उत्सर्जन, ये गलत है, बाकी जो तीन है वहाँ से सही है। अगला यहाँ से छठा प्रश्न है, यह प्रश्न हम लोग का कह रहा है कि सबसे अधिक विषाक्त उत्सर्जी पदार्थ कौन सा है? तो वह उत्सर्जी पदार्थ है अमोनिया। एक वयस्क स्वस्थ मनुष्य द्वारा एक महीने में उत्सर्जित मूत्र की जो है मात्रा होती है। तो यहाँ से हम लोग का एक प्रश्न है कि एक वयस्क स्वस्थ मनुष्य द्वारा एक दिन में उत्सर्जित जो होता है ये मूत्र की मात्रा पूछा गया है, तो ये मात्रा होता है लगभग डेढ़ लीटर।
अगला यहाँ से आठवां प्रश्न हम लोग का है कि हेमी कॉर्डेटा जीवों में उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? तो यह होता है कोशिका वृक्क के द्वारा। मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी सामान्यतः किस पदार्थ की बनी होती है? तो यह पथरी जो होती है यह बनी होती है कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है। ऑप्शन ए याद रखिएगा, ये जो पथरी होती है ये कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है। अगला यहाँ से दस नंबर प्रश्न है के वृक्काणु किस अंग में पाए जाते हैं? तो यह वृक्क में पाए जाते हैं। मूत्र से सॉरी मूत्र के स्राव को प्रोत्साहित करने वाली औषधि है कौन सी? तो यह औषधि है डाईयूरेसिस। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का बारह नंबर है कि वेल्स रोग में कौन सा अंग प्रभावित होता है? वेल्स रोग में जो कौन सा रोग, कौन सा जो अंग प्रभावित होता है? तो इसमें किडनी प्रभावित होता है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन नाखूनों में पाया जाता है? तो नाखून में जो होता है वो कैरोटीन पाया जाता है। अगला यहाँ से हम लोग का प्रश्न है कि अल्कोहल के निराविसन के लिए निम्नलिखित मानव अंगों में कौन उत्तरदायी होता है? तो इसके लिए उत्तरदायी होता है यकृत। चलिए नेक्स्ट, चलिए अगला जो प्रश्न हम लोग का ये अध्याय बारह से शुरू होता है, जिसमें हम लोग का ये चैप्टर है तंत्रिका तंत्र। पहला प्रश्न रहा कि मानव मस्तिष्क का जो वजन होता है वो कितना होता है? तो मानव मस्तिष्क का जो वजन होता है शरीर के कुल वजन का जो लगभग में दो प्रतिशत होता है, ठीक है, यानी कि पचास किलो वजन है तो उसका जो वेट होगा वह एक किलोग्राम होगा। यदि एक क्विंटल यानी कि सौ किलो वेट होगा तो वह दो, यहाँ पर जो है यह वह जो होगा दो किलोग्राम का मस्तिष्क होगा, ठीक। चलिए अगला यहाँ से प्रश्न है कि मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग बुद्धि, स्मृति और भावनाओं का केंद्र होता है? तो वह होता है सेरिब्रम। मनुष्यों में ताप नियमन किस अंग के द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो यह नियंत्रित किया जाता है हाइपोथैलेमस के द्वारा। अगला प्रश्न है कि प्रतिक्रिया सॉरी परिवर्त प्रतिवर्ती क्रियाओं का जो नियंत्रण केंद्र कहाँ पर स्थित होता है? तो यह स्थित होता है कोशरू के रज्जु में। श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क के किस भाग से किया जाता है? तो यह किया जाता है मेडुला ऑब्लांगेटा से। अगला यहाँ से प्रश्न है हम लोग का है कि सुई चुभाने पर निम्नलिखित अंगों में कौन सा जो अंग दर्द महसूस नहीं करेगा? त्वचा है, हृदय है, मस्तिष्क है और नेत्र है। तो इसमें जो मस्तिष्क है ये दर्द महसूस जो है नहीं करेगा। न्यूरॉन का बाहर निकलना, यहाँ पर जो निकला हुआ लंबा जो भाग होता है वो क्या कहलाता है? न्यूरॉन के फिगर देखिएगा तो उसमें जो पतला निकला हुआ जो भाग होता है उसको पूछा गया है कि क्या कहलाया कहलाता है? तो वह कहलाता है एक्सन।
अगला यहाँ से आठवां प्रश्न है कि तांत्रिका कोशिकाओं के आंतरिक यहाँ पर जो है को, तांत्रिका कोशिकाओं के तांत्रिकाक्ष के चारों ओर किस पदार्थ का आवरण पाया जाता है? तो उसके चारों ओर जो है मेलिन का जो आवरण पाया जाता है। अगला नौ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तंत्रिका तंत्र का कार्य है? तंत्रिका तंत्र का कार्य कौन सा है? तो यहाँ पर सोचना, समझना, ऐच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण, हृदय गति का जो है नियंत्रण, उपयुक्त में से सभी जो होंगे ये तंत्रिका तंत्र का कार्य है। मानव शरीर का तापक्रम, तो ये जो तापक्रम होता है ये ना सर्दियों में घटता है और ना ही गर्मियों में बढ़ता है, ये आपको नियत रहता है। अगला यहाँ से ग्यारह नंबर प्रश्न है, प्रश्न है कि मस्तिष्क में कम ऑक्सीजन की आपूर्ति के कारण क्या होता है? तो मस्तिष्क हाइपोक्सिया होता है। अगला है कि डिसलेक्सिया रोग निम्नलिखित में से किस अंग से जो है संबंधित है? तो यह संबंधित है मस्तिष्क से। अगला पॉइंट यहाँ से तेरह नंबर है कि मानव शरीर का कौन सा भाग अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है? अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है कौन सा? तो मस्तिष्क होता है। निम्न को जो है सम्मिलित कीजिए चिकित्सा उपकरण और एक तरफ जो इसका उपयोग दिया गया है और आपको जो है इसमें क्या सम्मिलित करना है। तो इसका जो सम्मिलित करिएगा तो ये सीटी स्कैन जो होता है ये आपको शरीर में असामान्यता के लिए किया जाता है। दूसरा है कि इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, ये इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ जो है हृदय में विकार का पता लगाने में होता है। और ऑटो यहाँ पर जो ऑटो एनालाइजर यह जो होता है यह आपको जैव रासायनिक तत्वों की जांच में होता है। और पेसमेकर जो होता है ये हृदय की गति नियंत्रित करने में होता है। तो यहाँ से इसका मिलान कर लीजिएगा, यहाँ से आपका सीटी स्कैन यहाँ पर और पहला का चौथा हो जाएगा और इलेक्ट्रोकार्डियो जो हृदय का विकार और ऑटो एनालाइजर जो होगा ये जैव रासायनिक तत्वों की जांच और पेसमेकर ये हृदय की गति। ठीक, यहाँ से हम लोग का कूट भाषा में देना है तो कूट भाषा में ऑप्शन डी होगा। चलिए अगला प्रश्न पंद्रह नंबर है कि मानव के मस्तिष्क का सबसे जो है बड़ा भाग कौन सा है? तो सबसे बड़ा भाग जो होता है वो सेरिब्रम यानी कि प्रमस्तिष्क होता है। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का ये पंद्रह प्रश्न था, इसमें जो है एक दो चैप्टर में थोड़ा कम कम प्रश्न दिया गया है। और यहाँ से हम लोग का अध्याय जो है तेरह शुरू होता है, जिसमें हम लोग का जो है परिसंचरण तंत्र से प्रश्न शुरू होता है। पहला प्रश्न हम लोग का है कि एनडी यहाँ पर एंटीबॉडीज का निर्माण किससे होता है? तो यह होता है लिम्फोसाइट से। याद रखिएगा एंटीबॉडीज का जो निर्माण है ये लिम्फोसाइट से होता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि रक्त प्लेटलेट्स यानी कि बिंबाणु के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या सही है? तो इसके संबंध में कि उन्हें थ्रोम्बोसाइट भी कहते हैं, ये सही है।
चलिए अगला प्रश्न है, तीसरे नंबर है कि रक्त में प्रतिस्कंदक पदार्थ कौन सा है? तो यहाँ पर हिपेरिन होगा। ए बी रक्त समूह में क्या होते हैं? ए बी रक्त समूह में एंटीबॉडी जो है नहीं पाए जाते हैं। ऑप्शन बी देख लीजिए, जो ए बी रक्त समूह होते हैं उसमें एंटीबॉडी जो है नहीं पाए जाते हैं। अगला पांचवा प्रश्न है कि रक्त समूह के आविष्कारक हैं कौन? तो कार्ल लैंडस्टीनर है। ए बी रक्त समूह के व्यक्ति को सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता कहते हैं, ऐसा क्यों कहा जाता है? तो ऐसा कहा जाता है क्योंकि उस रक्त में जो है रोग प्रतिकारक नहीं पाए जाते हैं। क्या होता है? उसके रक्त में जो है रोग प्रतिकारक नहीं पाए जाते हैं, इसको इसलिए जो सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता कहते हैं। अगला प्रश्न हम लोग का सातवां है कि मानव कलाई में नाड़ी स्पंदन करती है। यहाँ पर जो मानव कलाई में नाड़ी स्पंदन करती है तो यह स्पंदन जो हृदय के समान गति से करती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपसे हम लोग का आठवें नंबर प्रश्न है कि ए बी रक्त वर्ग वाला एक व्यक्ति क्या, तो जो ए बी रक्त वाला व्यक्ति होगा वह किसी भी वर्ग से रक्त को ले सकता है, ऑप्शन सी सत्य होगा। अगला प्रश्न है कि मानव रक्त की जो श्यानता का कारण क्या है? तो इसका श्यानता का कारण है कि रक्त में प्रोटीन है। चलिए अगला प्रश्न है कि यदि दोनों जनकों का रुधिर वर्ग ए बी हो तो उनके बच्चों का जो संभावित रुधिर वर्ग क्या होगा? यदि माता पिता के यहाँ पर जो है रुधिर वर्ग ए बी है तो उनका जो संतान होगा वो उनका रुधिर वर्ग कैसा होगा? ए होगा या फिर बी होगा या फिर ए बी होगा, ये संभावित में। मानव रक्तदान के लिए कौन सा रक्त समूह सार्वभौमिक दाता होता है? तो सार्वभौमिक दाता होता है ओ समूह, ठीक, ये किसी को दे सकता है। अगला है कि मानव शरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? तो बड़ी धमनी जो है महाधमनी है। निम्नलिखित में कौन सा अंग अशुद्ध रक्त संचार करता है? देखिए अशुद्ध रक्त का जो संचार है वह पल्मोनरी धमनी करती है। पल्मोनरी धमनी जो है ये अशुद्ध रक्त का संचार करती है। अगला प्रश्न हम लोग का चौदह नंबर है कि निम्नलिखित में से किनकी भित्तियों का सॉरी किनकी भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को जो है रक्त दाब कहते हैं? तो यह धमनियों की जो है भित्तियों पर डाला गया दबाव को जो है रक्त दबाव कहते हैं, रक्त दाब कहते हैं, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से पंद्रह नंबर प्रश्न है कि मानव शरीर का रक्त बैंक कहलाता है, क्या कहलाता है? तो प्लीहा कहलाता है। निम्नलिखित में कौन शीत रक्त वाला जानवर है, यानी कि ठंडा रक्त वाला जानवर है तो सांप है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि एक किशोर मनुष्य में सामान्यतः रक्तदाब कितना होता है? तो वह होता है एक सौ बीस बटे अस्सी एम एम एच जी होता है। अधीर यहाँ पर जो अधीर सॉरी यहाँ पर अधिक रक्त स्राव है, क्या है? अधिक जो यहाँ पर अधिक जो रक्त स्राव होता है उसको जो है अनुवांशिक विकार होता है, ये अधिक रक्त स्राव।
अगला प्रश्न हम लोग का है कि लाल रक्त कणिकाएं मुख्यतः किस अंग में बनती है? तो यह बनती है अस्थि मज्जा में। प्रतिजन वह पदार्थ होता है जो, तो ये प्रतिजन वह पदार्थ होता है जो प्रतिरक्षी के निर्माण को जो है उत्प्रेरित करता है। अगला प्रश्न यहाँ से इक्कीस नंबर है कि मानव रुधिर यदि अम्लीय हो जाए तो क्या होगा? तो यदि अम्लीय हो जाए तो हीमोग्लोबिन का जो ऑक्सीजन वहन क्षमता कम हो जाएगी। अगला प्रश्न है कि रक्त का थक्का बनने में फाइब्रिनोजिन के फाइब्रिन में परिवर्तन में भाग लेने वाला एंजाइम कौन सा है? तो वह भाग लेने वाला एंजाइम पेप्सिन है। निम्नलिखित में कौन एक गर्म रक्त वाला जानवर है? देखिए गर्म रक्त वाला जो जानवर है इसमें से हम लोग का कौन सा होगा? कछुआ, सांप, यहाँ पर बंदर का जो रक्त होता है वो गर्म होता है, ऑप्शन सी होगा। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का चौबीस नंबर प्रश्न है, ये कह रहा है कि सूची वन एवं सूची टू को सुमिलित करके नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चुनाव कीजिए। देखिए यहाँ पर हम लोग का ये रक्त प्लाज्मा है, ठीक, यहाँ पर जो रक्त प्लाज्मा है तो यह आपका हो जाएगा हल्के पीले रंग का ये तरल पदार्थ है। और एल्बुमिन है तो ये एल्बुमिन जो होता है ये ऑस्टोम यहाँ पर ऑस्मेटिक दाब स्थापित करना। और यहाँ पर ग्लोब्यूलिन है तो ये ग्लोब्यूलिन जो होता है ये संक्रमण रोगों से रक्षा करता है। फाइब्रिनोजन, यहाँ पर फाइब्रिनोजन जो होता है वो रक्त का स्कंदन करता है, ठीक। तो इसका मिलान देख लीजिए और कूट भाषा में देना है तो ऑप्शन आप लोग जो है सी को दे दीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि किस अंग में श्वेत रक्त कणिकाओं का निर्माण तथा लाल रक्त कणिकाओं का जो है विनाश होता है, किस में? तो यह होता है प्लीहा में। एक स्वस्थ मनुष्य के रक्त में प्लेटलेट्स की संख्या कितनी होनी चाहिए? तो उसमें प्लेटलेट्स की संख्या जो है डेढ़ लाख से चार लाख के बीच होनी चाहिए। अगला प्रश्न हम लोग का है कि सूची वन को सूची टू को जो है सूची वन तथा सूची टू को सम्मिलित करना है। तो देखिए यहाँ से हम लोग का हृदय है तो ये हृदय जो होगा यह आपका रक्त को संपूर्ण शरीर में प्रवाहित करना, यहाँ पर रक्त को जो संपूर्ण शरीर में प्रवाहित करना। और धमनी, तो जो धमनी का कार्य होता है यह रक्त को हृदय के अंगों तक पहुंचाना। शिराओं, शिराओं का जो कार्य होता है वो रक्त को शरीर से हृदय तक पहुंचाना। और कोशिका जो होता है यह धमनी तथा शिरा के रक्त का जो है सम्मिलन होता है, ठीक। चलिए इसमें कूट भाषा में देना है तो कूट भाषा में आप लोग ऑप्शन ए को दे दीजिएगा। और अगला यहाँ से अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, श्वेत रुधिर कणिकाओं का जो प्रमुख कार्य क्या है? तो इसका प्रमुख कार्य होता है शरीर की प्रतिरक्षा। क्या होता है? शरीर की प्रतिरक्षा होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का अध्याय चौदह से प्रश्न शुरू होता है, जिसमें अंतःस्रावी तंत्र से हम लोग का प्रश्न स्टार्ट हुआ। पहला जो प्रश्न है ये प्रश्न करे कि निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्रंथि नहीं है। यहाँ पर कौन सा जो अंग ग्रंथि नहीं है तो ये पित्ताशय जो है ग्रंथि नहीं है। मानव शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो वह ग्रंथि है थायराइड, ठीक।
तीसरा प्रश्न हम लोग का है कि मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है। मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि निम्न में से कौन सी है? तो अंतःस्रावी ग्रंथि में हम लोग का यहाँ से पीयूष होगा। ऑप्शन सी देख लीजिए, पीयूष होगा। पांचवा प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा हार्मोन थायराइड ग्रंथि द्वारा स्रावित नहीं होता है? तो थायराइड ग्रंथि के द्वारा जो है थायोसिन जो है स्रावित नहीं होता है। निम्न में से कौन सा हार्मोन पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित नहीं किया जाता है? तो पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित नहीं किया जाता। देखिए यहाँ पर सोमेटोस्टारिन जो है ये पीयूष ग्रंथि यानी कि जो पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा स्रावित नहीं किया जाता है। सातवां प्रश्न है कि मनुष्य के शरीर की वह ग्रंथि जो एंजाइम और हार्मोन दोनों स्रावित करती है कौन सी है? तो अग्नाशय और पाचक ग्रंथि है। ये जो आपका एंजाइम और हार्मोन जो है दोनों स्रावित करती है। आयोडीन युक्त हार्मोन कौन सा है? यहाँ पर आयोडीन युक्त हार्मोन है कौन? तो यह है थायरॉक्सिन। अगला यहाँ से हम लोग का नौ नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न है कि कौन सा हार्मोन रक्त में शर्करा की मात्रा नियंत्रित करता है? तो यह नियंत्रित करता है इंसुलिन। गाय और भैंस के थानों में जो है दूध उतारने के लिए किस हार्मोन यहाँ पर किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? तो उस समय जो है ऑक्सीटोसिन हार्मोन की सुई लगाई जाती है। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का ग्यारह नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन स्तनधारियों में लैंगिक परिपक्वन को रोकता है? लैंगिक परिपक्वन को पूछा गया कि रोकता है, तो ये रोकता है अग्नाशय में। प्रश्न है कि निम्न में कौन सा हार्मोन जो है स्तनधारियों में लैंगिक परिपक्वन को रोकता है? तो अग्नाशय में। मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी ग्रंथि एवं बाह्य स्रावी दोनों ही प्रकार की ग्रंथि है? तो वह कौन सी है? वह ग्रंथि है अग्नाशय। ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न यहाँ से तीसरा है कि इंसुलिन में निम्नलिखित में से कौन सी धातु मौजूद है? तो इंसुलिन में मौजूद कौन सी धातु है? यहाँ पर एल्यूमिनियम होगा। यानी एल्यूमिनियम पूछा है कि इंसुलिन में जो निम्नलिखित में से कौन सी धातु मौजूद है, तो इंसुलिन में जस्ता होता है, एल्यूमिनियम नहीं करिएगा, जस्ता कर लीजिएगा, याद रखिएगा। निम्नलिखित में कौन सा हार्मोन स्तन ग्रंथियों से दूध का जो है स्राव होने में भूमिका निभाता है? स्तन ग्रंथियों से दूध के जो है यहाँ पर स्राव होने में भूमिका निभाता है वो कौन सा हार्मोन है? तो वह हार्मोन है ऑक्सीटोसिन। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपसे पंद्रह नंबर है। यह प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? देखिए यहाँ पर हार्मोन है और एक तरफ कार्य है, तो इसमें कौन सुमेलित नहीं है? इंसुलिन का जो है ये रक्त शर्करा का नियंत्रण, मेलाटोनिन का जो है ये निद्रा का नियंत्रण, और ऑक्सीटोसिन या स्तन ग्रंथि से दूध का जो है निस्सरण, और एक ग्लैस्ट्रिन जो है यह रक्तचाप का निगमन। कौन सा सुमेलित नहीं है? इसमें जो है ग्लैस्ट्रिन जो है आपका रक्तचाप का नियमन ये गलत है, ठीक है, बाकी जो तीन है वो सही है।
चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि मास्टर ग्रंथि कहलाती है? देखिए मास्टर ग्रंथि जो वो पिट्यूटरी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न सत्रह नंबर है, यह प्रश्न है कि गर्भ निरोधक दवाई के रूप में किस हार्मोन की गोलियां खाई जाती है? तो उसमें एस्ट्रोजन की जो गोलियां खाई जाती है। हार्मोन अथवा एंजाइम का स्राव करने वाला अंग का अंग क्या कहलाते हैं? तो वह अंग जो है ग्रंथि कहलाते हैं। उन्नीस नंबर प्रश्न कि बच्चों में थायरॉक्सिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो बच्चों में थायरॉक्सिन की कमी से जो है जड़ मानवता होती है। क्या होती है? जड़ मानवता होती है। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का बीस नंबर प्रश्न है कि थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन हार्मोन के स्राव को उत्तेजित करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो वह हार्मोन है टी एस एच। अगला यहाँ से हम लोग का प्रश्न है कि किस हार्मोन को प्रेम या यहाँ पर जो आलिंगन का हार्मोन कहा जाता है किसको? तो यह कहा जाता है मेटाटोनिन को जो है प्रेम या फिर आलिंगन का हार्मोन कहा जाता है। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का बाईस नंबर है कि कौन सा हार्मोन अग्नाशय को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करता है? तो यह उत्तेजित करता है सेक्रेटिन। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि निम्नलिखित में से किस पादप से इंसुलिन प्राप्त किया जाता है? तो इंसुलिन ये प्राप्त किया जाता है डहेलिया की जड़ से। चलिए अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का ये चौबीस नंबर प्रश्न है। देखिए प्रश्न करें कि वृक्क से मूत्र की मात्रा का जो निस्तारण किस हार्मोन के द्वारा नियंत्रित होता है? तो यह नियंत्रित होता है ए डी एच के द्वारा। किसके द्वारा? ए डी एच के द्वारा। देखिए यहाँ यहाँ से ए डी एच का फुल फॉर्म दिया गया है कि एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन होता है एफ एस एच, तो यहाँ पर फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है टी एस एच, यहाँ पर थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है, और यहाँ पर S C T A C T H, तो यहाँ पर एड्रो, यहाँ पर जो एड्रोनो और यहाँ पर एड्रेनो कोर्टिकोट्रोपिक हार्मोन होता है। ठीक, चलिए अगला यहाँ से हम लोग का पच्चीस नंबर प्रश्न है कि स्त्रियों में राजोनो यहाँ पर रजोनिवृत्ति के पश्चात किस हार्मोन का जो है स्राव नहीं होता है? पूछा गया कि किस हार्मोन का सॉरी उत्पादन जो है नहीं होता, उत्पादन नहीं होता है, तो इसमें जो है प्रोजेस्टेरोन का जो है उत्पादन नहीं होता है। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि कौन सा हार्मोन लड़ो या उड़ो हार्मोन कहलाता है? तो वह है एड्रेनालिन जो है यह लड़ो या उड़ो हार्मोन है। पित्तपिंड क्या स्रावित करता है? तो पित्तपिंड जो है ये आपको प्रोजेस्टेरोन स्रावित करता है। अगला पॉइंट यहाँ से अट्ठाईस नंबर है कि पित्तपिंड कहाँ पाई जाने वाली कोशिकाओं की संहति है? तो यह है अग्ना अंडाशय में पाई जाने वाली कोशिकाओं की संहति है।
चलिए यहाँ से हम लोग का कुछ टॉपिक दिया गया है कि बाह्य अंतःस्रावी, यहाँ पर जो बाह्य स्रावी ग्रंथि एवं अंतःस्रावी ग्रंथि में अंतर दिया गया है। देख लेते हैं क्या क्या अंतर है। इसमें पहला है कि बाह्य स्रावी ग्रंथियां एंजाइम स्रावित करती है, यही जो अंतःस्रावी ग्रंथियां है यह हार्मोन का स्राव करती है, ठीक, ये एंजाइम का और ये हार्मोन का स्राव करती है। दूसरा है कि बाह्य स्रावी ग्रंथियां जो है ये एंजाइम का वास स्राव जो है वाहिनी में करती है, उदाहरण जैसे कि त्वचा ग्रंथि या पाचन ग्रंथियाँ। और ये जो अंतःस्रावी ग्रंथि है इसका स्राव पदार्थ को स्राव वाहिनी में नहीं बल्कि सीधे रुधिर में छोड़ती है, उदाहरण जैसे पीयूष ग्रंथि और अग्नाशय ग्रंथि। तीसरा है कि इसका जो स्राव है यह ये इसका स्रावी पदार्थ अथवा एंजाइम प्रोटीन का बना होता है और इसका जो स्रावी पदार्थ जो होता है हार्मोन प्रोटीन वो स्टेरॉयड का जो है बना होता है। चौथा है कि इसका स्रावी पदार्थ वही कार्य करता है जो जहाँ से ये स्रावित होता है। और अगला प्रश्न है इसमें जो है आपका अंतःस्रावी में कि इसका स्रावी पदार्थ शरीर में विशिष्ट स्थान पर पहुंचकर विशिष्ट परिवर्तन करते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का अगला जो प्रश्न है ये आपका पंद्रह नंबर जो हम लोग का अध्याय पंद्रह से शुरू होता है, जिसमें हम लोग का प्रजनन तंत्र से प्रश्न स्टार्ट होता है। पहला प्रश्न ये रहा कि निम्नलिखित में से कौन सा अंग महिला प्रजनन से संबंधित नहीं है। देखिए महिला प्रजनन से इसमें से हम लोग का ये जो शुक्रवाहिका है यह महिला से नहीं है, पुरुष से है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि मानव शरीर के निम्नलिखित भागों में से किस एक में जो शुक्राणु डिंब को निषेचित करता है? तो यह निषेचित करता है डिंबवाहिनी नली में। नर एवं मादा दोनों प्रकार के लैंगिक लक्षणों के पाए जाने वाले जीवों को क्या कहा जाता है? तो ऐसे जीवों को जो है पंजायंगी, देखिए यहाँ से पूजायंगी या गाइनोड्रोमार्क कहते हैं। क्या यहाँ पर जो है गाइनो गाइनेड्रोमार्फ कहते हैं, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का चौथे नंबर है कि शुक्राणुओं का निर्माण होता है कहाँ? इसका निर्माण वृक्क में होता है। जब नर व मादा को बाह्य लक्षणों के आधार पर पहचाना जा सकता है तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे जो है लैंगिक द्विरूपकता कहते हैं। अगला प्रश्न हम लोग का है कि नर में गौण लैंगिक लक्षण उत्पन्न करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो वह हार्मोन है यहाँ पर टेस्टोस्टेरोन है। महिलाओं में मासिक चक्र की अवधि कितनी होती है? तो ये अवधि जो होता है आपका मासिक चक्र की अवधि पूछा है कि महिलाओं में कितना होता है, तो ये अट्ठाईस दिन का होता है। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का अलैंगिक जनन के संबंध में असत्य कथन है कौन सा? तो वह असत्य कथन है कि यह प्रक्रिया पुष्पीय पादपों में संपन्न होती है, यह गलत है। यहाँ पर जो है यह असत्य है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का नौ नंबर प्रश्न है कि परिवार नियोजन हेतु परिवार नियोजन है नियोजन हेतु पुरुषों में प्रयोग की जाने वाली विधि है, तो वह विधि है आपका वैस, यहाँ पर वेसेक्टोमी है। यहाँ पर पुरुषों में जो ये परिवार नियोजन है तो पुरुषों में प्रयोग की जाने वाली विधि वेसेक्टोमी है। रजोचक्र का जो है नियम करने वाली ग्रंथि है, रजोचक्र का नियमन करने वाली ग्रंथि है, कौन सी ग्रंथि है? तो वह है पीयूष ग्रंथि। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का ग्यारह नंबर है कि कृत्रिम वीर्य निषेचन प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसको जो है स्त्री के गर्भाशय में प्रविष्ट कराया जाता है? तो ये प्रविष्ट कराया जाता है केवल शुक्राणु को। शुक्राणु जनन में स्पेम, यहाँ पर जो स्पेमेटोसाइट से बने शुक्राणुओं की संख्या होती है कितना? तो यहाँ पर इससे बनी जो शुक्राणुओं की संख्या होती है वो चार होती है, ठीक है। यहाँ पर स्पेमेटोसाइट से बनी जो है शुक्राणुओं की जो संख्या होती है वो चार होती है, ठीक। अगला यहाँ से तेरह नंबर प्रश्न है कि जीवों में प्रजनन के विषय में असत्य कथन की पहचान करें। देखिए यहाँ पर प्रजनन के विषय में जो गलत है कि विखंडन तथा बीजाणु निर्माण कोशरुकी कोशरुकी जीवों में प्रजनन संबंधी क्रियाएं हैं, ये गलत है। बाकी जो तीन स्टेटमेंट है वो सही है। चलिए अगला पॉइंट है कि स्वपरागण की प्रक्रिया किन पुष्पों में पाई जाती है? तो यह पाई जाती है एक लिंगी व द्विलिंगी पुष्पों में जो है स्वपरागण की प्रक्रिया पाई जाती है। अगला पॉइंट यहाँ से पंद्रह नंबर है कि एक पुष्प के परागकणों के उसी जाति के किसी अन्य पादप के पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया कहलाती है। तो ये क्रिया जो है पराग, यहाँ पर जो है पर परागण कहलाती है। क्या कहलाती है? पर परागण कहलाती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का सोलह नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न कह रहा है कि कृत्रिम कायिक प्रवर्धन की प्रमुख विधियां है कौन सी? कलान है, कलन है, कलम है, कटान है, कलम है और पत यहाँ पर जो प्रतिकरण है कौन सा होगा? उपयुक्त में से हम लोग का यहाँ से सभी होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि गुलाब के कृत्रिम कायिक प्रवर्धन के लिए प्रयोग की जा प्रयोग की जाने वाली है विधि है कौन सी विधि है? तो वह विधि है स्तंभ कर्तन। गुलाब के कृत्रिम कायिक प्रवर्धन के लिए जो प्रयोग की जाने वाली विधि है वो स्तंभ कर्तन है। चलिए नेक्स्ट यहाँ से हम लोग का नोट में करके दिया गया कि गाना, गुलाब, अंगूर एवं बो यहाँ पर जो है बोगेन विलिया आदि में जो है स्तंभ कर्तन के द्वारा ही कायिक प्रवर्धन करवाया जाता है। देखिए यहाँ पर अंगूर में, गुलाब में, ये सभी में जो होता है ये स्तंभ कर्तन ही किया जाता है।
अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का अठारह नंबर है कि अनिषेक, यहाँ पर जो अनिषेक जनन क्रिया में क्या होती है, क्या होता है? तो इसमें होता है कि बिना निषेचन के अंडे में जो है विदलन होता है। क्या होता है? बिना निषेचन के अंडे में विदलन होता है। चलिए अगला प्रश्न है कि मनुष्य के नर, यहाँ पर जो नर जनन तंत्र में कौन सा अंग शामिल नहीं है? तो इसमें आपका जो अंडाशय शामिल नहीं है। मनुष्यों में गर्भकाल कितने दिनों का होता है मनुष्य में? तो ये होता है दो सौ अस्सी दिन का। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का है कि भ्रूणीय विकास का काल कहा जाता है किसको? भ्रूणीय विकास का काल जो है यह आपको अंडाणु के निषेचन के जो है दस सप्ताह तक की जो अवधि होती है, यानी कि जो है लगभग दो महीनों तक की जो अवधि होती है उसको भ्रूणीय निषेचन कहते हैं। ठीक, यहाँ पर जो है साठ से सत्तर दिन की अवधि वाली। चलिए अगला प्रश्न है कि मादा जनन पथ में पहुंचने के पश्चात मानव शुक्राणु अपनी निषेचन क्षमता सुरक्षित रखते हैं कितने के लिए? तो यह सुरक्षित रखते हैं एक से दो दिनों के लिए। कितने? एक से दो दिनों के लिए सुरक्षित रखते हैं। अगला प्रश्न है कि कौन सी कला विकासशील भ्रूण की शुष्कन से रक्षा करती है? तो शुष्कन से रक्षा करती है एनी, यहाँ पर जो एमनी यान, यहाँ पर एमनियान जो है ये विकासशील भ्रूण की शुष्कन से जो है रक्षा करती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से चौबीस नंबर प्रश्न हम लोग का है। चौबीस नंबर हम लोग का शायद आगे प्रश्न अब नहीं है। अगला हम लोग का जो प्रश्न है ये अध्याय सोलह जो कि अनुवांशिकी से प्रश्न हम लोग का शुरू होता है। चलिए यहाँ से हम लोग का थोड़ा सा कुछ नोट करके दिया गया है, इसको हम लोग देख लेते हैं। देखिए यहाँ से हम लोग का ये जनद है, तो ये ये जीवों में प्राथमिक लैंगिक अंग होते हैं। जनद अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा युग्मक के का निर्माण करते हैं। नर जनद को वृषण कहते हैं जो शुक्राणुओं का निर्माण करता है, और इसी प्रकार मादा जनन को अंडाशय कहते हैं जो कि अंडाणु का जो है निर्माण करता है। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का जो द्विलैंगिक है, यहाँ पर जो है द्वि द्वितीयक लैंगिक लक्षण है, जैसे कि लड़कों एवं लड़कियों में एक समान जो है द्वितीयक लैंगिक लक्षण, जैसे कि लंबाई में वृद्धि, पसीना आना, कान एवं जनन क्षेत्र पर बालों का आना, बालों का उगना और तैलीय ग्रंथियों का जो है सक्रिय होना। क्या? तैलीय ग्रंथियों का सक्रिय होना। अगला यहाँ से दिया गया है कि लड़कों में द्वितीयक लैंगिक लक्षण जैसे कि मंसल शरीर, चौड़े कंधे और आवाज़ का जो है भारी होना और वृषणों का जो है विकास तथा वीर्य निर्माण प्रारंभ होना।
और है यहाँ से हम लोग का लड़कियों में जो लैंगिक, यहाँ पर जो लड़कियों में द्वितीयक लैंगिक लक्षण जो है ये स्तन ग्रंथियों का विकास, कंधों एवं नितंबों का विकास, विकसित अंडाशय द्वारा अंडाणु तथा त्याग प्रारंभ होना और मासिक धर्म प्रारंभ होना, ये लड़कियों में जो है द्वितीय द्वितीयक लैंगिक लक्षण है। चलिए यहाँ से हम लोग का जो है पुरुष प्रजनन तंत्र के अंग देखिए, यहाँ से पुरुष प्रजनन तंत्र के अंग कौन कौन से हैं, तो यहाँ से हम लोग का वृषण है, शुक्राणु है, अधिवृषण है, यहाँ पर शुक्रवाहिका है, शुक्राणु नहीं है, शुक्रवाहिका है और ये अधिवृषण है, शुक्राशय है, प्रोटेस्ट ग्रंथि है और काउपर्स ग्रंथि है, मूत्र मार्ग है और सीसन है। ठीक है, ये सभी पुरुषों में जो है ये पुरुषों में प्रजनन तंत्र के अंग हैं। चलिए यहाँ से स्त्री प्रजनन तंत्र के अंग कौन कौन से, तो अंडाशय है, अंडावाहिनी है, गर्भाशय है, योनि है और सहायक ग्रंथि है। ये सभी जो है स्त्रियों में जो है प्रजनन तंत्र के अंग हैं। चलिए अगला जो प्रश्न हम लोग का सोलह है इसको देखते हैं। सो अध्याय जो सोलह इससे हम लोग प्रश्न को देखते हैं। अनुवांशिकी से प्रश्न शुरू होता है। प्रश्न क्या, डीएनए के एक तंतुगच्छ, डीएनए के एक तंतुगच्छ से आरएनए में अनुवांशिक सूचना के प्रतिरूपण की क्रिया प्रक्रिया जो है कहलाती है, तो ये प्रक्रिया अनुलेखन कहलाती है। अगला है कि जीव कोशिकाओं में अनुवांशिक लक्षणों के अनुवांशिक लक्षणों के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन उत्तरदायी है, तो इसमें जो उत्तरदायी होता है वह जो है डीएनए होता है। ऑप्शन डी याद रखिएगा, उसमें डीएनए जो है उत्तरदायी होता है। ठीक, अगला तीसरा प्रश्न है कि पुरुष में पुरुष पुरुष में पुरुषत्व के लिए कौन सा जो है गुणसूत्री संयोजन उत्तरदायी है, तो इसमें जो गुणसूत्र एक्स वाई जो है उत्तरदायी है। आधुनिक अनुवांशिकी का जनक किसे माना जाता है, तो ये माना जाता है ग्रेगर जॉन मेंडल को। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है पांचवें नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक जीन का निर्माण करता है, तो एक जीन का निर्माण जो है पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स जो है यह एक जीन का निर्माण करता है। सो छठा प्रश्न के एक वर्णांध पुरुष एक सामान्य महिला से विवाह करता है, वर्णता के लक्षण उत्पन्न होंगे उनके या फिर उसके, यहाँ पर उसके या फिर उसके कहने का मतलब कि पुरुष का या फिर उसकी स्त्री का, तो यहाँ से जो वर्णता उत्पन्न होगी ना वह होगा पुत्रियों के पुत्रों में। क्या पर पुत्रियों के पुत्रों में जो है वर्णता उत्पन्न होंगे। जीन के भीतर अनुक्रम आधार परिवर्तन कहलाता है, तो यह परिवर्तन जो है उत्परिवर्तन कहलाता है।
अगला प्रश्न हम लोग का है कि अपराधी को पहचानने के लिए फोरेंसिक विभाग निम्नलिखित में से किस तकनीकी का जो है प्रयोग करता है? तो ये आपको डीएनए जो है फिंगर प्रिंटिंग का जो है काम करता है, ये फोरेंसिक विभाग है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से नौ नंबर प्रश्न है, ये कह रहा है कि उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसके द्वारा जो है प्रस्तावित किया गया था? तो यह प्रस्तावित किया गया था हुगो डी व्रीज के द्वारा। ग्रेगर जॉन मेंडल ने अनुवांशिक गुणों के अध्ययन हेतु किस वनस्पति पर जो है प्रयोग किए थे? तो उन्होंने जो है मटर पर प्रयोग किए थे। ऑप्शन बी याद रखिएगा, मटर पर। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि जीन अणु डीएनए की संरचना को सबसे पहले किसने रेखांकित किया? तो यह रेखांकित किया गया था डॉक्टर जेम्स वाटसन और डॉक्टर फ्रांसिस क्रिक के द्वारा जो है रेखांकित किया गया। नेक्स्ट प्रश्न है कि विरोधी गुणों का युग में जो समान विशेषताओं को नियंत्रित करे यह कहलाता है, तो यह कहलाता है युग्म विकल्पी। सामान्यतः वर्णता क्या है? सामान्यतः जो वर्णता पूछा गया क्या है? तो यह एक जो है अनुवांशिक विकार है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि वर्णांध व्यक्ति किन रंगों में जो है भेद नहीं कर पाता है? तो यह जो है आपका लाल और हरे में जो है कोई अंतर यानी कि भेद नहीं कर पाता है वर्णांध व्यक्ति। हमारे शरीर में अनुवांशिकता की इकाई को क्या कहते हैं? तो उस इकाई को जीन कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का है कि निम्न में से कौन मनुष्य द्वारा निर्मित अनुवांशिक रूप से अभियांत्रिक प्रथम जीवित जीव है? कौन सा? तो वह जीव है डॉली। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का सत्रह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से सबसे लंबे गुणसूत्र पाए जाते हैं किसमें? तो सबसे लंबे गुणसूत्र जो है ये ट्राइलियम में पाए जाते हैं। शुक्राणु और अंडाणु का जो है संलयन क्या कहलाता है? तो यह आपको निषेचन कहलाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया मेंडल का अपवाद है? देखिए मेंडल का अपवाद जो है वह आपका लिंकेज जो है ये अपवाद है। हेरिट यहाँ पर जो है हेरेडिटी हेरिडिटी शब्द का जो प्रतिपादन किसने किया था? तो इस शब्द का प्रतिपादन स्पेंसर के द्वारा किया गया। अगला प्रश्न हम लोग का है कि जीवधारी के अनुवांशिक संगठन को क्या कहते हैं? तो इसको जो है जीनोटाइप कहते हैं। और जिम्नोस्पर्म का आर्थिक महत्व क्या है? तो इसका आर्थिक महत्व होता है रेजिन भोजन के रूप में, वासीय तेल, उपयुक्त में से सभी जो होता है ये जिम्नोस्पर्म का महत्व होता है। अगला तेईस नंबर प्रश्न है कि नर के सहायक जनन अंगों का परिवर्धन, परिपक्वन और क्रियाओं का जो नियमन कौन सा हार्मोन करता है? तो यह करता है एंड्रोजन।
अगला प्रश्न हम लोग का है कि चिंपैंजी में कितने जोड़ी गुणसूत्र होते हैं? तो इसमें जो है चौबीस जोड़ी जो है गुणसूत्र होते हैं चिंपैंजी में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का यहाँ से पच्चीस नंबर भी प्रश्न है। प्रश्न कह रहा है कि लैंगिक जनन से अनुवांशिक विचरण कैसे होता है? तो यह होता है जीन के सम्मिश्रण से, क्रोमोसोम में बदलाव से और जीन के मिश्रण से उपयुक्त में से सभी से जो अनुवांशिक विचरण होता है। अगला प्रश्न है कि स्त्रियों में कौन सा हार्मोन स्टेरॉयड नहीं है? स्त्रियों में कौन सा हार्मोन जो है स्टेरॉयड पूछा गया है कि नहीं है, तो इसमें जो है रिलैक्सिन स्टेरॉयड नहीं है। चलिए अगला यहाँ से सत्ताईस नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न है कि जीन में अचानक परिवर्तन जो एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में होता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको यहाँ पर उत्परिवर्तन कहा जाता है। जेनेटिक इंजीनियरिंग में निम्न में से किसका प्रयोग होता है? तो जेनेटिक इंजीनियरिंग में प्लाज्मिड का जो है प्रयोग होता है। अगला प्रश्न है कि मानव में होने वाली वंशानुगत बीमारी डाउन सिंड्रोम किस कारण से होती है? तो यह डाउन सिंड्रोम गुणसूत्र 21 के त्रिगुणन के कारण होती है। अगला प्रश्न है कि परखनली शिशु के मामलों में, देखिए परखनली शिशु के मामलों में क्या होता है? निषेचन माता के शरीर के बाहर होता है। अगला प्रश्न है कि विकासवाद का सिद्धांत किसने जो प्रतिपादित किया? तो यह प्रतिपादित किया गया था डार्विन ने, यानी कि डार्विन के द्वारा किया गया था। वीटी वैगन क्या है? वीटी वे यहाँ पर जो वीटी ब्रिंजल पूछा गया कि ये क्या है, तो ये अनुवांशिक रूप से परिवर्तित वैगन है। क्या है? अनुवांशिकी रूप से जो है ये परिवर्तित बैंगन है, जो ये वीटी वैगन है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि सी ए एस यानी कि कैश नाइन प्रोटीन क्या है? तो यह पूछा गया क्या है, तो ये लक्ष्य साधित जीन संपादक यानी कि टारगेटेड जीन एडिटिंग में प्रयुक्त आणविक कैंची है। ठीक, ऑप्शन ए हम लोग का इसमें सही होगा। और नेक्स्ट जो चलिए अगला जो प्रश्न हम लोग का यहाँ से अध्याय सत्रह शुरू होता है, जो कि जैव प्रौद्योगिकी यानी कि बायोटेक्नोलॉजी से हम लोग का प्रश्न शुरू हुआ। और इसके बाद एक चैप्टर है जो कि हम लोग का विविध यानी कि मिसलेनियस है, उसके बाद हम लोग का ये बायोलॉजी कंप्लीट हो जाएगा। चलिए पहला प्रश्न ये रहा, प्रश्न कह रहा है कि प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? तो ये संश्लेषण जो है डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने किया था। दूसरा प्रश्न है, यह प्रश्न करें कि जैव चौर्य से क्या पर्याय है? तो देखिए यहाँ पर किसी एक देश द्वारा बिना पर्याप्त क्षतिपूर्ति दिए गए किसी अन्य देश के जैविक के साधनों को पेटेंट कर लेना अथवा दोहन करना। दूसरा है कि किसी वैज्ञानिक द्वारा औषधीय फार्मूलों की चोरी और किसी एक कंपनी द्वारा किसी अन्य कंपनी के जो पेटेंट की चोरी, उपयुक्त में से सभी। तो उपयुक्त में से हम लोग का ये सभी होगा। ये बायो जो पायरेसी है ये इसका पर्याय है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का, तीसरा नंबर है कि ह्यूमन जीनोम प्रोडक्ट का संबंध है किससे? तो इसका जो संबंध है वो मानव जीनों और उनके अनुक्रमों की पहचान और मानव चित्रण से है। चौथा प्रश्न है, प्रश्न कह रहे हैं कि निम्नलिखित में कौन सा जो है अनुवांशिक रोग है। देखिए अनुवांशिक रोग की बात करें तो इसमें हम लोग का देखिए ये जो हस्टिमोटा रोग है, आधी रोग पर आधी आधी रक्त स्राव रोग है और ये वंध्यता, ये सभी जो होंगे ये अनुवांशिक रोग है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का, यदि मानव वृद्धि हार्मोन जीन का प्रयोग करके ऐसा चूहा पैदा करे जो चूहे के सामान्य आकार के आठ गुना बड़ा हो तो इस तरीके या इस तकनीक को क्या कहेंगे? तो इस तकनीक को जो अनुवांशिक इंजीनियरिंग कहेंगे। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का छठा है कि निम्नलिखित में से किसे अनुवांशिक अभियांत्रिकी का जनक माना जाता है? तो यह पॉल बर्ग को माना जाता है। चलिए अगला प्रश्न है कि जैव प्रौद्योगिकी द्वारा कैंसर के उपचार के लिए तैयार की गई औषधि है कौन सी? तो वह औषधि है इंटरफेरॉन। ऑप्शन याद रखिएगा वो इंटरफेरॉन है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का आठवां नंबर प्रश्न है कि जैव प्रौद्योगिकी शब्द किस वैज्ञानिक ने दिया? तो यह दिया गया था कॉल एकेन, यहाँ पर जो है कॉल एकेन ने दिया था, ठीक है, और एकेन ने दिया था। एक जीन एक एंजाइम, एक जीन एक एंजाइम संकल्पना किसने प्रस्तुत की? तो यह प्रस्तुत किया गया था बीडल और टेटम ने। अगला यहाँ से हम लोग का कि सुनहरे चावल है, सुनहरे चावल है एक ट्रांसजेनिक चावल की किस्म जिसमें कैरोटीन के जीन उपलब्ध है, यह सुनहरे चावल है, गोल्डन राइस। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी विधि प्रक्रिया जैव प्रौद्योगिकी की है? तो जैव प्रौद्योगिकी यहाँ पर दही बनाना ये जैव प्रौद्योगिकी की प्रक्रिया है। मानव उपभोक्ता के लिए लाइसेंस प्राप्त करने वाला प्रथम जीन यहाँ पर जो है जिम खाद्य पदार्थ कौन सा है? तो वह है फ्लेवर सेवर टमाटर है। ऑप्शन सी याद रखिएगा, यहाँ पर जो है फ्लेवर सेवर टमाटर है। अगला यहाँ से प्रश्न है कि लैंगिक जनन से अनुवांशिक विचरण कैसे होता है? तो यह विचरण होता है देखिए यहाँ पर जीन के सम्मिश्रण, क्रोमोसोम में बदलाव और जीन के मिश्रण, ये सभी सभी प्रकार से। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसका उत्पादन ट्रांसजेनिक के द्वारा नहीं किया जाता है? यहाँ पर ट्रांसजेनिक द्वारा पूछा गया है कि नहीं किया जाता है, तो यहाँ पर क्लोनोकृत जंतुओं का उत्पादन ट्रांसजेनिक द्वारा नहीं किया जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का अध्याय 18 से प्रश्न शुरू हुआ, जो कि हम लोग का ये मिसलेनियस है। मिसलेनियस में भी आपका जो है प्रश्न है 28 से 30 प्रश्न है, तो इसको भी हम लोग चलिए कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए ये पहला जो प्रश्न है, ये प्रश्न कह रहा है कि मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो मायोग्लोबिन में लोहा होती है, ठीक। चलिए अगला यहाँ से दूसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी श्वान प्रजाति भौंकने में असमर्थ है? तो भौंकने में असमर्थ है डिंगो। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का, ये डॉक्टरों द्वारा मरीजों के अंदर के जो आंतरिक भाग का परीक्षण यानी कि एंडोस्कोप द्वारा किया जाता है, जो निम्न में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह कार्य करता है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर। अगला प्रश्न हम लोग का है कि प्रति व्यक्ति, सॉरी यहाँ पर प्रति वर्ष एक दिसंबर किस रूप में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है विश्व एड्स दिवस के रूप में एक दिसंबर को। कोलेस्ट्रॉल है एक क्या है? तो ये जो कोलेस्ट्रॉल है यह एक एस्ट्रॉयड है। क्या है? एस्टेरॉयड है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का छठा है कि भारत सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया मिशन इंद्रधनुष कार्यक्रम संबंधित है, तो ये आपको बच्चों के टीकाकरण से है। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ शाकनाशी है? देखिए यहाँ पर शाकनाशी कौन सा है? तो वह जो है ब्यूटाक्लोर है, जो ये शाकनाशी है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का आठवां प्रश्न है, मच्छरों के नियंत्रण हेतु किस कीटभक्षी मछली का प्रयोग किया जाता है? तो वह मछली है गैम्बूसिया, इसका प्रयोग जो है कीटभक्षी मच्छरों के नियंत्रण में किया जाता है। सक्रिय उपार्जित असंक्रमता किसके दो यहाँ पर किसके उत्पादन का जो है परिणाम है? तो यह परिणाम है एंटीबॉडीज के उत्पादन का। अगला प्रश्न हम लोग का है कि पुदीना के निम्नलिखित भागों में से किस एक में जो है तेल का अधिकतम प्रतिशत पाया जाता है? तो उसमें जो है पत्ती में अधिक जो है तेल पाया जाता है पुदीना में, ठीक। कौन सा वनस्पति तेल हृदय रोगियों के लिए उपयुक्त है? हृदय रोगियों के लिए जो होता है वो सूरजमुखी का तेल, ऑप्शन ऑप्शन ए देख लीजिए, सूर्यमुखी का तेल जो है उपयुक्त होता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि मानव स्वास्थ्य के लिए ट्रांस वसा यानी कि ट्रांस फास्ट को सामान्यतः हानिकारक समझा जाता है क्योंकि यह स्तर कम करता है किसका? तो यह जो है यह किसका स्तर कम करता है? ये एच डी एल का स्तर कम करता है। एच डी एल का मतलब होता है हाई डेंसिटी लिपो, यहाँ पर जो है लिपोप्रोटीन गोड, यहाँ पर जो है गोड क्लो कोलेस्ट्रॉल होता है, ठीक। और यहाँ पर एल डी एल का फुल फॉर्म होता है लो डेंसिटी लिप, यहाँ पर जो लिपोप्रोटीन यानी कि वेड कोलेस्ट्रॉल होता है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से तेरह नंबर है। यह प्रश्न है कि चिकित्सक परामर्श देते हैं कि हमें अपना भोजन वनस्पति घी की अपेक्षा तेल में बनाना चाहिए, ऐसा क्यों? तो ऐसा क्योंकि तेल में असंतृप्त वसाएं होती है, इसलिए जो है तेल में बनाना चाहिए। ऑप्शन ए करेक्ट होगा।
अगला यहाँ से हम लोग का चौदह नंबर प्रश्न है कि विश्व एड्स दिवस निम्नलिखित में से किस तिथि को? तो एक दिसंबर को। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का यहाँ से पंद्रह नंबर प्रश्न है, कह रहे कि बैसिलस यूरिथ्रिन जीनिस, यहाँ पर जो है यूरिथ्रिन जीनिसस का प्रयोग किस रूप में होता है? तो इसका प्रयोग जो है जैविक कीटनाशक के रूप में होता है। फेरोमोन्स पाए जाते हैं किसमें? यह पाए जाते हैं कीटों में। चलिए अगला प्रश्न है कि सूची वन को सूची टू के साथ आपको सुमेलित करना है। देखिए यहाँ से एक तरफ जो सूची वन है, सूची वन है, इसमें आपको जो एसिटिक अम्ल दिया गया है, तो ये जो एसिटिक अम्ल होता है सिरका में होता है, लैक्टिक अम्ल दूध में होता है, और ब्यूटेरिक अम्ल किसमें, ये आपको मक्खन में होता है, और साइट्रिक अम्ल जो ये नींबू में होता है। देख लीजिए इसका मिलान, और कूट भाषा में देना है तो कूट भाषा में ऑप्शन बी को दे दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ से अठारह नंबर है कि निम्न, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। प्रश्न के निम्नलिखित में से किसमें, यहाँ पर किससे आयोडीन प्राप्त होता है? तो आयोडीन यहाँ पर लेमिनेरिया से प्राप्त होता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो माल्टोज जो है वो सही सुमेलित नहीं है। चलिए अगला यहाँ से हम लोग का प्रश्न है नोट में करके कि माल्टोज मुख्यतः खाद्यान्नों, अनाज एवं सब्जियों में पाया जाता है। जैसे उदाहरण में गेहूं, मक्का, जौ, शकरकंद आदि में जो है माल्टोज मुख्यतः पाया जाता है। एथेनॉल के व्यावसायिक उत्पादन में कौन सा जो खमीर प्रयोग किया जाता है? तो इसमें प्रयोग किया जाता है सैकरोमाइसिस सेरेविसी जो है पाया जाता है। ऑप्शन यहाँ से हम लोग का बी सही होगा। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का इक्कीस नंबर प्रश्न है। प्रश्न है कि वह सूक्ष्म, यहाँ पर वह सूक्ष्म जीव जो शराब उपय, यहाँ पर जो शराब उद्योग के अल्कोहलिक किण्वन के लिए प्रयुक्त होता है कौन सा? तो ईस्ट प्रयोग होता है। स्थानीय वनस्पति का संग्रह क्या कहलाता है? तो यह संग्रह जो होता है यह कहलाता है हार्बेसियम, यहाँ पर जो सॉरी हार्बेरियम कहलाता है, हार्बेरियम कहलाता है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का तेईस नंबर है कि निम्न में से कौन सा रत्न जैविक मूल का है? जैविक मूल का मूंग हो जाएगा, ऑप्शन ए सही है। और यहाँ पर हम लोग का है कि घड़ियाल जिसको गेबिया, यहाँ पर जो है गेबिया लिस कहते हैं, यह किस नदी में बहुतायत में पाया जाता है? तो यह पाया जाता है गंगा नदी में। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का सूची वन को सूची टू के साथ सम्मिलित करना है। तो देखिए यहाँ से हम लोग का यहाँ पर पाँच जून है, ये पाँच जून जो है आपको किस रूप में मनाया जाता है? याद होगा आपको पाँच जून जो है ये पर्यावरण दिवस के रूप में, और एक जो दिसंबर है ये विश्व एड्स दिवस के रूप में, पाँच सितंबर शिक्षक दिवस के रूप में, और सोलह अक्टूबर ये विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलिए कूट भाषा में आपको देना है तो कूट भाषा में ऑप्शन बी दे दीजिएगा।
अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का छब्बीस नंबर है, प्रश्न कह रहा है कि हरित क्रांति में प्रयुक्त मुख्य पादप फसल कौन सा था? तो वह फसल था मैं यहाँ पे जो है मैक मैक्सिकन गेहूं था। कौन? मैक्सिकन गेहूं जो था यह हरित क्रांति में प्रयुक्त मुख्य पादप था। बीज जो प्रतिवर्ष बदला जाता है वह कहलाता है, तो वह जो है संकर बीज कहलाता है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का ये अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि धान की खेती से निकलने वाली गैस कौन से? धान के खेत से जो निकलने वाली जो गैस होती है वो मीथेन गैस होती है। ऑप्शन आप लोग जो है बी याद रखिएगा, मीथेन गैस। तो यहाँ तक हम लोगों ने जो है विविध को भी कंप्लीट कर लिया। और चलिए हम लोग का अगला जो चैप्टर होगा इसमें हम लोग का सारा जो है बायोलॉजी इसमें कंप्लीट कराया जा चुका। और अगला जो आपको वीडियो आएगा तो उसमें जो है आपको बायोलॉजी, रसायन और भौतिक तीनों एक ही वीडियो में कंप्लीट कराया गया रहेगा, तो आप लोग उसको भी देख लीजिएगा रिवीजन के तौर पर। और अगला जो हम लोग का वीडियो आपको प्रोवाइड किया जाएगा तो हो सकता है कि आपको भारतीय अर्थव्यवस्था या फिर भारतीय राज्य व्यवस्था से आपको जो वीडियो है वो प्रोवाइड किया जाए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए थैंक्स ऑल द बेस्ट. आपका जो है तीनों साइंस कंप्लीट हो चुका।